नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CIVIL 101 में। मेरा नाम है Sandeep Jyani। कैसे हैं आप सभी लोग? A very good evening to all of you. दोस्तों, आज के इस session के अंदर हम बात करने वाले हैं pavement materials के बारे में। हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं that will be pavement materials, कि कौन-कौन से मटेरियल जो है वो pavement को बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। बेसिकली यहाँ पे हम बात करेंगे pavement की, मींस रोड की बात कर रहे हैं, हाईवे इंजीनियरिंग की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हाईवे इंजीनियरिंग जो है उसके आगे अगर हमें pavement, देखो हाईवे का ज्योमेट्रिक डिजाइन हो गया कि उसके क्रॉस सेक्शन एलिमेंट्स कौन से हैं, साइड डिस्टेंस एलिमेंट कौन से हैं जो हम देखते हैं, उन सबको डिजाइन कर लिया हमने, कर्व्स को डिजाइन कर लिया। अब अगर हम बात करें कि pavement जो बनेगी उस pavement के मटेरियल्स की बात की जाए तो वो और उनके ऊपर कौन-कौन से टेस्ट होंगे ये हमें पढ़ने होंगे कि पेवमेंट्स के कौन-कौन से मटेरियल है, उनके ऊपर कौन-कौन से टेस्ट जो हैं वो किए जाते हैं। और उसके बाद हम pavement के डिजाइन की बात करेंगे। ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो pavement के मटेरियल कौन से हैं और उनके ऊपर टेस्ट जो हैं वो कौन से होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। तो pavement material से आपको हार्डली एक आध क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो इसी हिसाब से आपको इस टॉपिक को पढ़ना है। अगर आपने अभी तक Unacademy ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो आप Unacademy ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसके ऊपर फर्दर आपके पास ऑफर है कि आप Unacademy सब्सक्रिप्शन के ऊपर up to seven, uh, forty seven percent save कर सकते हैं। ट्वेल्थ ऑफ अगस्त तक ये ऑफर है। आप अगर 6 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 1 मंथ एडिशनल ड्यूरेशन मिलती है, 12 के साथ 3 मंथ्स और 24 मंथ्स के साथ आपको 6 मंथ एडिशनल ड्यूरेशन मिलेगी। Sandeep double one code use करते हैं तो जो भी प्राइस होगा उस प्राइस पे आपको 10% ऑफ भी मिलेगा। इसके अलावा अभी जो बैचेस हैं वो चल रहे हैं, जो ऑलरेडी सब्जेक्ट कंप्लीट हो चुके हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगे और जो अभी चल रहे हैं वो आपको लाइव सेशंस अटेंड करने को मिल जाएंगे। ऐसा भी होगा कि मल्टीपल सब्जेक्ट्स, एक सब्जेक्ट जो है वो दो बार हो जाएगा, अलग-अलग एजुकेटर्स किसी सब्जेक्ट को पढ़ा रहे हैं तो वो भी आप उस फॉर्म में भी उसको पढ़ सकते हैं। अ, UPPCL batch for executive assistant engineer exam ये भी चल रहा है, उसके लिए भी आप पढ़ सकते हैं। और Unacademy लाइट जो है अगर आप चाहते हैं जिसके अंदर आपको, अ, जो भी आप टेस्ट देते हैं तो वो टेस्ट के थ्रू आपकी परफॉर्मेंस इवैल्यूएट करके आपको बताई जाएगी, उसका एनालिसिस भी होगा। तो यूए लाइट जो है Unacademy लाइट, वो भी आप, अ, अवेल कर सकते हैं if you are interested for that. तो इसके लिए जो है, अ, 3 मंथ्स का ड्यूरेशन का सब्सक्रिप्शन होता है इसका। चलिए, Unacademy combat fourteen of August 1 PM पे होने वाला है। ये एक स्कॉलरशिप टेस्ट है, इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और जो टॉप रैंकर्स होंगे उन्हें Unacademy स्कॉलरशिप्स मिलेंगी।
Pavement material के ऊपर बात करते हैं। Pavement material, जैसा कि आप सभी को पता है कि pavement जो होती है जिसके ऊपर आप एक्चुअल में चल रहे हैं रोड के ऊपर, तो वो जो pavement है वो एक मिक्सचर है, कॉन्ग्लोमरेशन है अलग-अलग मटेरियल्स का, और उन मटेरियल्स की जो क्वालिटीज है वो कैसी कैसी होनी चाहिए। एक मटेरियल ऐसा होना चाहिए जिसकी स्ट्रेंथ ज्यादा अच्छी हो, जैसे कि हम क्या बोलते हैं, aggregate हो गया, तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। एक मटेरियल ऐसा होना चाहिए जो कि बीच में जो वॉइड्स हैं, खाली जगह बच गई, उन खाली जगह को, उन खाली वॉइड्स को भी वो ऑक्यूपाई करने में मदद करे, तो वो खाली जगह या वॉइड्स के अंदर थोड़ा सा और फाइनर मटेरियल जो है वो आ जाएगा इसके बीच में। एक मटेरियल ऐसा होना चाहिए जो इन सबको बाइंड करके रखे, तो इन सबको बाइंड करके कौन रखेगा, bitumin हो गया, बाइंडिंग मटेरियल जो होता है वो रखेगा यहां पर। तो इन सब की प्रॉपर्टीज ही हमें देखनी होती है। अब बहुत ज्यादा इसके ऊपर चर्चा करने जैसा कुछ है नहीं ऐसे एज सच। सॉइल की अगर हम बात करें तो पूरा का पूरा अपने आप में एक सब्जेक्ट आ जाएगा कि सॉइल मैकेनिक्स के अंदर क्या सॉइल होती है, उसके टेस्ट कौन-कौन से होते हैं, तो इसको ज्यादा अभी के लिए डिस्कस नहीं करते हैं। सॉइल को आप यूज करेंगे जब pavement बन रही है तो उस pavement के ऊपर आपको वहां पर जो pavement बनेगी तो pavement से नीचे की जो सॉइल प्रेजेंट है वो ऐसी होनी चाहिए जो स्टेबल रहे, जिसके ऊपर अगर लोड आए तो उस लोड को वो बियर कर पाए, उस लोड के अगेंस्ट वो स्टेबल रहे। ऐसा नहीं है कि वो वहां से डिस्प्लेस हो जा रही है। ड्रेनेज प्रॉपर होना चाहिए, ऐसा नहीं है बारिश हुई तो वो पानी को ड्रेन ही नहीं कर रही है, या तो लेटरल डायरेक्शन में या उसके थ्रू वर्टिकल डायरेक्शन के अंदर, तो वो भी उसकी प्रॉपर्टी ऐसी होनी चाहिए कि प्रॉपर ड्रेनेज रहना चाहिए। स्ट्रेंथ ऐसा नहीं हो कि किसी टाइम पे मिल रही है या किसी ड्रेनेज कंडीशन के अंदर मिल रही है, किसी में नहीं मिल रही है, तो स्ट्रेंथ जो है वो परमानेंट रहनी चाहिए, ऐसी सॉइल होनी चाहिए। मिनिमम चेंजेस आए उसके अंदर जब वाटर आ जाए तो वाटर के इफेक्ट के कारण वो ज्यादा उसकी स्ट्रेंथ वेरिएशंस नहीं होने चाहिए और कॉम्पैक्ट करने में आसानी हो। तो ये सारी हमारी सॉइल से रिलेटेड उसकी आ, हमारी जो एक्सपेक्टेशन रहती है। सॉइल के ऊपर कौन-कौन से टेस्ट करते हैं, एक टेस्ट होता है जिसे बोल देते हैं शियर टेस्ट। तो शियर टेस्ट का मतलब होता है कि किसी एक प्लेन के अबाउट ये कैसे शियर ऑफ होगी, ये सॉइल मास कट जाएगा, ये सॉइल मास डिस्प्लेस हो जाएगा, तो इसकी शियरिंग हो जाएगी। तो शियर टेस्ट करते हैं हम इसके, और इसके ऊपर हम करते हैं बियरिंग टेस्ट, लोड लगा के देखते हैं कितने सेटलमेंट्स आएंगे इसके अंदर। सॉइल दो ही क्राइटेरिया में फेल होती है, या तो वो सेटलमेंट के अंदर फेल होती है या शियर में फेल होती है। तो ये टेस्ट हम इसके ऊपर करेंगे। इसके अलावा उसके पेनिट्रेशन टेस्ट जो है वो भी हम करते हैं कि लोड लगाने पर कितना पेनिट्रेशन आ रहा है, उसका पेनिट्रेशन रेजिस्टेंस भी हम चेक करते हैं। तो ये सब पूरा का पूरा सॉइल मैकेनिक्स के अंदर ही आ जाएगा। पूरी सॉइल को ही पढ़ना एक अलग अपने आप में सब्जेक्ट ही है। Aggregate जो हो जाता है, aggregate का मतलब कि रॉक्स थी, रॉक्स के छोटे पोर्शन, स्टोन बोल दिया, स्टोन को क्रश कर दिया और छोटे पार्टिकल्स आ गए हमारे पास, तो aggregate आ गए। अब aggregate बड़े साइज के भी हो सकते हैं और बहुत छोटे साइज के, तो कोर्स aggregate, फाइन aggregate, इन सबको हम बोलते हैं। तो aggregate का जो इस्तेमाल होता है वो aggregate का इस्तेमाल होता है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए, जो भी मिक्स आप बना रहे हैं उसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए।
जिन दोस्तों ने अभी तक इस session को लाइक नहीं किया है वो session को लाइक कर सकते हैं, जिन दोस्तों को पढ़ना है वो पढ़ सकते हैं, बाकी चैट में लगे रहिए आराम से मस्त। एग्रीगेट्स के बारे में मेन मेन बात यहाँ पे हो गई। उसके बाद अगर एग्रीगेट्स की डिजायरेबल प्रॉपर्टी, स्ट्रेंथ अच्छी होनी चाहिए, लोड जो आए, अब लोड कौन सा आएगा, व्हीकल्स का आएगा, ट्रैफिक का आएगा, जो मूविंग लोड है, व्हील्स का जो लोड है वो आएगा, तो उसके कारण वो एग्रीगेट्स टूट ना जाए। कंटिन्यूअसली रबिंग होगी, जब टायर्स PAVEMENT के ऊपर चल रहे हैं तो उसके कारण क्या होगी, PAVEMENT के सरफेस के ऊपर रबिंग होगी, उस रबिंग के कारण वो जो aggregate है उन aggregate का वियर एंड टीयर नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो क्रशिंग, पूरा ही ना टूट जाए वो यहाँ पर, तो ये उसकी स्ट्रेंथ जो है वो सफिशिएंट रहे कि जो भी लोड आने वाला है उसको वो बियर कर पाए। हार्डनेस का मतलब हो जाता है एब्रेजन या स्क्रैच या रबिंग के अगेंस्ट उसका जो रेजिस्टेंस है तो वो भी उसका अच्छा होना चाहिए। शेप ऑफ एग्रीगेट्स की हम बात करें तो शेप ऑफ एग्रीगेट्स में यहाँ पे रिलेशन है वर्केबिलिटी से। राउंड aggregate होंगे तो वर्केबिलिटी ज्यादा होगी, एंगुलर होंगे तो उनकी आपस में पैकिंग जो है वो ज्यादा अच्छी हो पाएगी, जिससे स्ट्रेंथ इंप्रूव हो जाएगी। तो वर्केबिलिटी तो कम होती है लेकिन स्ट्रेंथ ज्यादा होती है। अगर फ्लेकी या इलोंगेटेड होंगे तो ना स्ट्रेंथ होगी ना वर्केबिलिटी होगी। Aggregate ऐसा होना चाहिए जिसका एडहेजन bitumin के साथ अच्छा हो। जब आप रोड बना रहे हैं अगर, तो रोड के ऊपर अगर आपने bitumin यूज किया तो वो aggregate जो है उसके अराउंड bitumin अच्छे से आ जाए, bitumin को अपने सरफेस के ऊपर वो अच्छे से अटैच कर ले। ऐसा aggregate नहीं होना चाहिए जो aggregate, ऐसा aggregate नहीं होना चाहिए जो aggregate की एफिनिटी वाटर के लिए हो, bitumin के लिए ज्यादा होनी चाहिए। अगर वाटर बीच में आ गया और aggregate चाहता है कि वाटर के साथ बाइंड हो जाए तो वो bitumin को छोड़ देगा ना, तो bitumin ही वॉइड्स में जाएगा, गैप्स के अंदर जाएगा, जिससे कि वहाँ जाके वो एग्रीगेट्स के अराउंड फैल जाए, उनके साथ बाइंडिंग कर ले, उनको आपस में बॉन्ड करवा ले, एक सिंगल एलिमेंट की तरह ट्रीट करवा ले वो। तो एडहेजन विद bitumin, एडहेजन होता है दो डिफरेंट मटेरियल के बीच में अटैचमेंट, तो bitumin के साथ aggregate का अच्छा अटैचमेंट होना चाहिए। पानी के लिए उसकी एफिनिटी नहीं होनी चाहिए। अगर पानी के लिए एफिनिटी होगी तो वो पानी के साथ बॉन्ड कर लेगा, bitumin को छोड़ देगा। टफनेस की अगर हम बात करें तो जब रोड के ऊपर व्हीकल चलेगा तो किसी पर्टिकुलर एक पॉइंट को अगर ऑब्जर्व करेंगे तो यहाँ से जब वो व्हील निकलेगा, तो जब वो व्हील यहाँ तक था तो इसके ऊपर कोई लोड नहीं था, एकदम से जब निकला तो इसके ऊपर सडन लोड लगा के गया, इंपैक्ट लगा के गया, तो वो जो एग्रीगेट्स हैं यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर, वो aggregate सफिशिएंट टफनेस के होने चाहिए। सडन लोड जो लग रहा है उसको वो बियर कर जाए। क्लियर। नेक्स्ट, ड्यूरेबिलिटी, ड्यूरेबल होने चाहिए, वेदरिंग के इफेक्ट के कारण ओवर द टाइम जो आपके इफेक्ट्स होते हैं उसके कारण वो खराब ना हो जाए, उनके पार्टिकल्स हट ना जाएं उसके ऊपर से, तो इसे आप बोलते हैं कि ड्यूरेबल होना चाहिए, या फिर ये कह लीजिए कि aggregate के केस में इसे हम बोलते हैं कि साउंड होना चाहिए, साउंडनेस की फॉर्म में हम इसको एक्सप्रेस करते हैं। तो आपको बताया था साउंडनेस एक तो वॉल्यूम चेंजेस से रिलेटेड होता है, जब हम ये बोलते हैं कि सीमेंट का वॉल्यूम चेंज हो रहा है या नहीं हो रहा, तो चेंज हो रहा है तो अनसाउंड हो रही है वो सीमेंट। एक साउंडनेस वर्ड यूज करते हैं हम एग्रीगेट्स के लिए कि जब उसका over the time weathering action के कारण वो खराब ना हो जाए, तो ये हम बोलते हैं इसको। Next, freedom from deleterious particles. Deleterious particles या ऑब्जेक्शनेबल पार्टिकल्स अगर प्रेजेंट होंगे एग्रीगेट्स के अंदर तो वो उनकी स्ट्रेंथ तो होगी नहीं, स्ट्रेंथ नहीं होगी। जैसे डिलीटीरियस का एग्जांपल क्या हो सकता है कि क्ले के पार्टिकल, अब वो कोई स्ट्रेंथ में कंट्रीब्यूशन तो करेंगे नहीं, लेकिन वो जब aggregate के, जब bitumin के साथ बाइंड होने जा रहा है तो वो बीच में प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, बाइंडिंग अच्छी नहीं हो पाएगी, एक वीक स्पॉट बन जाएगा जहां पर स्ट्रेंथ अच्छी नहीं है, तो डिलीटीरियस पार्टिकल्स जो है वो हम नहीं चाहेंगे, अनवांटेड पार्टिकल्स हम नहीं चाहेंगे। तो यहां से एज सच कोई खास क्वेश्चन जो है वो नहीं बना, सिर्फ इतना ही क्वेश्चन कि aggregate जो है वो क्यों यूज करते हैं, क्योंकि वो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ मैक्सिमम प्रोवाइड करता है। अब बात करते हैं हम आगे, aggregate के जो टेस्ट हैं वो क्रशिंग, अब्रेजन, इंपैक्ट, साउंडनेस और शेप के टेस्ट। सबसे क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्रशिंग टेस्ट की अगर हम बात करें तो क्रशिंग टेस्ट के अंदर लोड आपने अप्लाई कर दिया aggregate के ऊपर, लोड अप्लाई करने के लिए क्रशिंग 40 टन का लोड आप अप्लाई करते हैं, उसके बाद 2.36 mm की सीव से सीविंग करेंगे, जितना मास पास कर जाएगा डिवाइडेड बाय इनिशियल सैंपल आपने कितना लिया था, तो यहां से क्रशिंग। हालांकि aggregate के सारे टेस्ट हमने कंक्रीट जब पढ़ा था, मटेरियल्स फॉर कंक्रीट, उसके अंदर भी हमने देखा था कि हाँ अगर आपको वहां पे हमने लॉस एंजलिस मशीन ये भी देखे थे, अब्रेजन के टेस्ट भी देखे थे, इंपैक्ट टेस्ट भी देखे थे, ये भी हमने पढ़ा था। एब्रेजन टेस्ट के लिए लॉस एंजलिस मशीन जो है ये हम यूज करते हैं, डेवाल्स एब्रेजन टेस्ट या डॉरीज एब्रेजन टेस्ट जो है ये भी यूज किए जाते हैं। यहां पर जो सीव साइज इस्तेमाल होता है 1.7 mm का, तो कितना मास ये टेस्ट करने के बाद पास हुआ 1.7 mm वाली सीव से with respect to weight of the sample क्या था। साउंडनेस टेस्ट के अंदर हमने बात की थी, ये भी पढ़ा था, सोडियम सल्फेट या फिर मैग्नीशियम सल्फेट के सॉल्यूशंस में उनकी ऑल्टरनेट वेटिंग ड्राइंग की जाती है। ऑल्टरनेट वेटिंग ड्राइंग करने के बाद ओवरऑल साइकिल्स, मल्टीपल साइकिल्स में कर देने के बाद जो चेंज इन वेट आता है, अगर आप सोडियम सल्फेट से कर रहे हैं तो 12% से ज्यादा चेंज नहीं आना चाहिए। मैग्नीशियम सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर आप ऑल्टरनेट वेटिंग ड्राइंग कर रहे हैं तो 18% से ज्यादा चेंज नहीं आना चाहिए। नेक्स्ट टेस्ट की बात की थी हमने इंपैक्ट टेस्ट, जिसके अंदर ये जो दोनों हैंडल्स होते हैं इसको लिफ्ट करेंगे हम तो 14 केजी का वेट होता है और उसको 38 सेंटीमीटर की हाइट से फ्री फॉल करवाया जाता है और ऐसा 15 बार किया जाता है, 15 नंबर ऑफ टाइम्स करते हैं। फिर 2.36 mm की सीव से सीविंग कर लेते हैं, तो कितने पार्टिकल्स उससे पास हो गए या टूट गए ये कह लीजिए, 2.36 mm से छोटे हो गए, वो मास अपॉन इनिशियल वेट आपने कितना लिया था, तो इंपैक्ट वैल्यू आ जाती है।
शेप टेस्ट की अगर हम बात करें तो फ्लेकी एग्रीगेट्स वो होते हैं जिनका least lateral dimension is less than 0.6 times of their mean dimension. Elongated particles वो होते हैं जिनका लार्जेस्ट डायमेंशन या फिर length is greater than 1.8 times of their mean dimension. तो ये दोनों डेफिनेशंस तो बहुत जगह पूछी जाती ही जाती हैं। अब अगर हम बात करें कि याद क्या करना है, तो याद ये 8 पॉइंट आपको होने चाहिए। तो जल्दी से एक बार इनको रीड करिए and excuse me for 1 minute. चलो आगे बढ़े। ठीक है, aggregate की crushing value is less than 30% for surface course. Crushing value should not be greater than for other purposes की अगर हम बात करें। PAVEMENT क्राइटेरिया के लिए हमने बात की ना, की थी ना कि थी, 30% से ज्यादा वो वैल्यू नहीं आनी चाहिए। For other type of construction के लिए 45%। इंपैक्ट वैल्यू 30% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए PAVEMENT MATERIAL या पेवमेंट्स के करस्पॉन्डिंग अगर हम बात करें। एब्रेजन वैल्यू जो है 40% तक की अलाउड है वाटर बाउंड मैकेडम कोर्सेज के अंदर। एब्रेजन वैल्यू 35% तक की अलाउड है बिटुमिनस एंड कंक्रीट के लिए। लॉस ऑफ वेट 12% से ज्यादा ना हो सोडियम सल्फेट के केस में, 18% से ज्यादा ना हो मैग्नीशियम सल्फेट के केस में, ये हमने पढ़-, पढ़ा था। बिल्डिंग मटेरियल में हमने एसफॉल्ट क्या होता है, bitumin क्या होता है, ये भी बात की थी। Bitumin जो एक sticky black petroleum by product होता है। एसफॉल्ट की हमने बात की थी, कंपोजिट मिक्स होता है bitumin, सैंड, aggregate, इन सब का। फिर bitumin distillation of crude petroleum से मिलता है। कोल टार जो होता है वो कोल या फिर वुड जो है इनके डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन, ऑक्सीजन की एब्सेंस में अगर हम उसको हीट कर देते हैं तो उससे कोल टार मिलता है। Bitumin नॉर्मल टेम्परेचर पे सेमी सॉलिड स्टेट में होता है। पेवमेंट्स के अंदर यूज कर रहे हैं तो पेविंग ग्रेड, अगर इंडस्ट्रीज के लिए यूज कर रहे हैं तो इंडस्ट्रियल ग्रेड, ये हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। अब bitumin के अंदर अगर आप, क्योंकि bitumin जो है उसकी विस्कोसिटी बहुत ज्यादा होती है, अच्छे से वो फ्लो नहीं कर पाता है, जो काम काम की बातें है ना बस वो सुनते जाइएगा आप। Bitumin जो है वो अच्छे से फ्लो नहीं कर पाता है, तो उसकी विस्कोसिटी को बढ़ाने के लिए उसके अंदर कुछ ऐसे सॉल्यूशंस या आप ये कह लीजिए कुछ ऐसे सॉल्वेंट ऐड कर देते हैं जो उसकी विस्कोसिटी को इंक्रीज कर देंगे। अब विस्कोसिटी बढ़ाने की जरूरत क्यों पड़ी? इसलिए जरूरत पड़ी ताकि एग्रीगेट्स के बीच में अच्छे से bitumin जो है वो पहुँच जाए, हर एक aggregate के अराउंड वो अच्छे से पहुँच जाए। तो हम उसके अंदर जो सॉल्वेंट्स ऐड करते हैं उनको हम बोलते हैं कटबैक्स। तो कटबैक्स जो हैं वो ऐड कर देंगे तो अब जो bitumin बन गया वो कौन सा bitumin है? कटबैक bitumin है यहाँ पर। तो इसके अंदर 85% एस्फॉल्ट सीमेंट और 15% जो कटर होता है या पेट्रोलियम का डिस्टिलेट यूज करते हैं, ऐसा सॉल्वेंट उसके अंदर मिक्स कर देंगे।
This the solvent from bituminous material will evaporate and bitumen जो है बाद में aggregate को बाइंड कर देगा। पहले जो आपने मिक्स किया है ना, कट बैक जो मिक्स किया है, ताकि वो अच्छे से स्प्रेड हो जाए सब जगह, फिर उसके बाद बाद में वो इवेपोरेट हो जाएगा जो कटबैक्स होंगे वो। Cutback bitumen is used for cold weather bitumen, bituminous road construction and maintenance. क्योंकि bitumin को हीट करना पड़ता है उसकी विस्कोसिटी को कम करने के लिए, उसका इस्तेमाल करने के लिए, ताकि वो एग्रीगेट्स के अराउंड जाके अच्छे से बॉन्डिंग कर ले। तो कोल्ड वेदर होगा जहां पर, जहां पर टेम्परेचर ही इतना ज्यादा नहीं है, बहुत कम टेम्परेचर है, तो वहां पे कटबैक्स की जरूरत बहुत ज्यादा हमें पड़ जाएगी यहां पर। So there are different types of cutback bitumen. Rapid curing वाले भी हो सकते हैं, मीडियम क्योरिंग वाले हो सकते हैं, स्लो क्योरिंग हो सकते हैं। लेस विस्कस कटबैक bitumin का मतलब क्या है कि आपने जो डाइल्यूटेंट ऐड किया है, अगर किसी bitumin की विस्कोसिटी कम है, मतलब आपने क्या किया कि उसमें ज्यादा डाइल्यूटेंट ऐड कर दिया है और bitumin कम है। अगर विस्कोसिटी ज्यादा है, अच्छे से फ्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब bitumin की क्वांटिटी ज्यादा थी और जो सॉल्वेंट या कटर आपने ऐड किया था उसकी क्वांटिटी कम थी यहां पर। So more viscous cutback bitumen का मतलब है कि लेस डाइल्यूटेंट है उसमें और मोर bitumin का कंटेंट है, तभी तो वो अच्छे से फ्लो नहीं कर पा रहा है, विस्कोसिटी उसकी ज्यादा है। Bitumin इमल्शन बेसिकली मतलब होता है कि bitumin के साथ आपने एक्वस मीडियम ऐड कर दिया, वाटर वाला मीडियम जो है वो आपने ऐड कर दिया है। सो इमल्सीफायर का मतलब हो जाता है bitumin इन सस्पेंडेड फॉर्म या इमल्शन जो है वो उसका फॉर्म हो जाता है। Bitumin इमल्शन के क्या क्या यूजेस आते हैं, पैच वर्क के अंदर, मेंटेनेंस के अंदर इस्तेमाल होता है, वेट वेदर्स के अंदर इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, सॉइल स्टेबिलाईजेशन के लिए इसका इस्तेमाल होता है। टार के क्या क्या टाइप्स होते हैं ये आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछता है। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन कैसे पूछता है, ग्राउटिंग और वाटर प्रूफिंग पर्पसेस के लिए कौन सा टार, किस टाइप का टार इस्तेमाल करते हैं, तो वो हम यूज करते हैं R T five. Premix tar macadam जो है बेस कोर्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आर टी थ्री की अगर हम बात करें सरफेस पेंट रिन्यूअल कोट के लिए यूज किया जाएगा। आर टी टू की अगर हम बात करें तो surface painting in normal climatic condition, और आर टी वन जो है वो कोल्ड वेदर कंडीशंस के अंदर, हिल रोड्स के ऊपर, हाई एल्टीट्यूड के ऊपर इस्तेमाल किया जाता है। पांच ग्रेड के टार्स होते हैं आर टी वन से लेके आर टी फाइव तक। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, टार और bitumin जो है इनके अंदर बेसिक बेसिक से जो कंपैरिजंस होते हैं इनकी बात कर लेते हैं। Bitumin एक पेट्रोलियम बाय प्रोडक्ट है। टार को कैसे ऑब्टेन करते हैं कि आपने कोल या फिर वुड को ऑक्सीजन की एब्सेंस में हीट किया तो उससे टार बन जाता है। प्योर bitumin जो है वो कार्बन टेट्राक्लोराइड के अंदर या कार्बन सल्फाइड के अंदर सॉल्यूबल होता है। टार सिर्फ और सिर्फ टोलीन के अंदर सॉल्यूबल होता है। अपने आप में एक एक स्टेटमेंट, एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है। ड्यूरेबिलिटी bitumin की ज्यादा होती है और वाटर रेजिस्टिंग कैपेसिटी भी इसकी कम होती है। लेस टेम्परेचर ससेप्टेबल, टेम्परेचर का इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ता अगर इन दोनों को कंपेयर करें तो, फर्क तो इसका बहुत पड़ता है, लेकिन आपस में कंपेयर किया जाएगा तो ये लेस टेम्परेचर ससेप्टेबल है, ये बहुत ज्यादा टेम्परेचर ससेप्टेबल है। लेस फ्री कार्बन होता है, इसके अंदर मोर फ्री कार्बन होता है।
क्लियर? तो मेन मेन जो काम की चीजें हैं उनके ऊपर फोकस करते हैं। Bitumen should possess following desirable property. अब डिजायरेबल प्रॉपर्टी आप खुद बता दीजिए, ये सब मत पढ़िए, आप सिंपल ऐसे सोचें bitumen जो है वो ऐसा होना चाहिए जो स्टेबल हो, bitumen एग्रीगेट्स के अराउंड जाके अच्छे से बाइंडिंग कर ले, टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो जाए तब भी वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनकी बॉन्डिंग ब्रेक कर दे, टेम्परेचर कम होने पर भी आप उसको अच्छे से इस्तेमाल कर पाएं, ऐसा नहीं हो कि उसके अंदर क्रैक्स आ जाएं या बहुत ज्यादा वो ब्रिटल हो जाए, तो वो सस्टेन करना चाहिए सारी कंडीशंस को। Bitumen एक इलास्टिक मीडियम भी प्रोवाइड करे। अब इलास्टिक मीडियम प्रोवाइड करेगा मतलब क्या है कि जो pavement आपकी है इसमें ये एग्रीगेट्स थे और इन एग्रीगेट्स के अराउंड bitumen जो है वो आ गया। जब इन एग्रीगेट्स के अराउंड bitumen आ गया तो अब ये एक इलास्टिक मीडियम की तरह एक्ट करना चाहिए। जब भी व्हील लोड आएगा, व्हील का लोड इसके ऊपर आएगा, तो ये pavement कुछ हद तक डिप्रेस हो जाती है, ये pavement कुछ हद तक डिप्रेस हो जाती है, डिप्रेशन बन जाता है इसके अंदर, बहुत ही स्मॉल अमाउंट के अंदर लेकिन बनता है। तो वो जो जैसे ही इसके ऊपर व्हील आया तो एक ये डिप्रेशन बना और व्हील लोड जैसे ही निकल जाए तो वापस वो रीगेन कर ले इस डिप्रेशन को, तो उसके अंदर ऐसा इलास्टिक प्रॉपर्टी जो है ये होना चाहिए। वाटर जो है उसको ये अपने अंदर जाने ना दे, पेनिट्रेट ना होने दे, इस तरीके से होना चाहिए, इम्परमिएबल जो है ये होना चाहिए। बाकी अगर विस्कोसिटी की जरूरत पड़े तो कम ज्यादा उसकी विस्कोसिटी हम वेरी कर पाए, ये सारी कुछ कुछ अच्छी क्वालिटीज जो है उसकी होनी चाहिए। अब टेस्ट करते हैं जो bitumen के ऊपर, penetration, ductility, softening point, specific gravity, एक एक करके सारे टेस्ट देखते हैं। पेनिट्रेशन टेस्ट की अगर हम बात करें तो पेनिट्रेशन टेस्ट जो है वो किससे किया जाता है, पहली चीज तो पेनिट्रोमीटर से आप करते हैं। सेकंड क्वेश्चन जो यहां से बनता है कि पेनिट्रेशन टेस्ट की वैल्यूज रिप्रेजेंट किसमें की जाती है, तो आंसर होगा इसका one tenth of a millimetre, millimetre के भी टेंथ पोर्शन के अंदर उसको रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब अगर आपको ऐसा बोला जाए कि कोई लाइन थी, उस लाइन की मेजरमेंट आपको बतानी थी, तो आपने उस लाइन की मेजरमेंट बता, मेजरमेंट बता दी किस फॉर्म में, जैसे लेट से आपने बोला कि 75 सेंटीमीटर, तो या तो मैं ये बोलूं 75 सेंटीमीटर में बताइए आपने, या फिर आप ऐसे कह देंगे कि जो यूनिट यूज किया ना वो आपने वन अपॉन हंड्रेड ऑफ मीटर में बताया है। तो इसी तरीके से अगर मैं ये बोलूं कि सेवन एम एम, सेवन एम एम में बोल दूं, या ये बोल दूं कि जो सेंटीमीटर वाली यूनिट थी ना उसके वन टेंथ में इसको एक्सप्रेस किया जा रहा है। तो अगर मैं इस पेनिट्रोमीटर की रीडिंग आपको बोलता हूं कि 80 है, यहां पर अगर रीडिंग कोई भी पेनिट्रेशन की वैल्यू अगर मैं 80 बताता हूं तो इसका मतलब उसका पेनिट्रेशन जो आया है वो कितना आया है, वन टेंथ ऑफ एम एम में एक्सप्रेस कर रहे हैं। इट मींस 8 एम एम पेनिट्रेशन आया था, तो इसके वन टेंथ में अगर इसको एक्सप्रेस किया जाएगा तो वो कितना बनेगा, 80 बनेगा। क्लियर? तो वन टेंथ ऑफ एम एम के अंदर इसको एक्सप्रेस किया जाता है। ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है, क्वेश्चन पूछेगा कि अगर आपको ये बोला जाता है कि 30 टू 40 ग्रेड का अगर bitumin है आपके पास, सो दैट मींस, तो उसका मतलब ये होता है कि ये जो आपका पेनिट्रोमीटर था, इस पेनिट्रोमीटर की जो नीडल थी ये इसके ऊपर रखने के बाद कितना पेनिट्रेशन, किस रेंज का पेनिट्रेशन दिखा रही है। तो 30 का मतलब हो जाएगा कि 3 एम एम, 40 का मतलब हो जाएगा 4 एम एम। तो इस रेंज का पेनिट्रेशन ये दिखा रही है। कितने टेम्परेचर, यहाँ पर टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर लेता है, क्योंकि bitumin जो है उसकी प्रॉपर्टीज, उसका पेनिट्रेशन, उसकी विस्कोसिटी जो है टेम्परेचर के साथ बहुत वेरी करती हैं। तो इसीलिए पेनिट्रोमीटर टेस्ट के अंदर 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के ऊपर इस bitumin को रखा जाएगा। एक वाटर बाथ यूज कर लेंगे, पानी का बाथ यूज कर लेंगे ताकि यूनिफॉर्मली इतना टेम्परेचर मेंटेन रहे। उसके बाद यहाँ पे हम नीडल को इसके ऊपर रखेंगे और 5 सेकंड के लिए अलाउ करेंगे कि ये पेनिट्रेट हो जाए। तो 5 सेकंड के अंदर ये कितना पेनिट्रेट होती है वो हम ऑब्जर्व कर लेते हैं। So penetrometer is used here, water bath is kept at 25 degree Celsius because the property of bitumen will change as the temperature changes. At temperature is equal to 25 degree Celsius, needle is allowed to penetrate for 5 second. याद रखने योग्य बात क्या है इस टेस्ट में से, पहली कि जो रीडिंग्स लेंगे वो किसमें लेते हैं, 1/10 ऑफ मिलीमीटर के अंदर। अगर आपको ये बोला जाता है कि 30 टू 40 ग्रेड का आपके पास अगर bitumin है, इसका मतलब उसकी पेनिट्रेशन वैल्यू दी हुई है 30 टू 40, या फिर ये कहिए उसकी पेनिट्रेशन वैल्यू 3 एम एम से 4 एम एम आपको गिवन है। नेक्स्ट टाइप का जो क्वेश्चन आपसे पूछता है वो ये पूछता है कि अगर 80 टू 100 बोला गया और 30 टू 40 बोला गया, इन दोनों को ये कंपेयर करें कि ज्यादा हार्ड कौन सा bitumen है, तो आप क्या बताएँगे, पेनिट्रेशन ज्यादा किसमें मिल रहा है, 80 टू 100 इसमें ज्यादा मिल रहा है, तो इसका मतलब ये कम हार्ड है, ये ज्यादा हार्ड है। जिसमें पेनिट्रेशन कम मिल रही है आपको वही तो ज्यादा स्ट्रांग हो गया ना, ये आपको ज्यादा पेनिट्रेशन शो कर रहा है, इसका मतलब ये कम स्ट्रांग है, ये ज्यादा है। तो ग्रेड्स में कंपैरिजन भी आपसे पूछ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए। 1/10 ऑफ एम एम में एक्सप्रेस किया जाता है, पेनिट्रोमीटर यूज करते हैं, वाटर बाथ का 25 डिग्री टेम्परेचर होता है, 5 सेकंड के लिए नीडल जो है वो हम लगाएँगे इसके ऊपर, तो कितना पेनिट्रेशन दिखेगा वो हम ऑब्जर्व कर लेते हैं। So a grade of 30 to 40 मतलब पेनिट्रेशन यहाँ पे कम हुआ, 3 से लेकर 4 एम एम का पेनिट्रेशन आ रहा है। तो ऐसा bitumin जिसका पेनिट्रेशन वैल्यू कम है, ये, ये कह लीजिए कि वो थोड़ा स्ट्रांग है, उसको इस्तेमाल किया जा सकता है कहां पर, हॉट क्लाइमेट्स के अंदर। हॉट में क्यों यूज कर रहे हैं कम ग्रेड वाला, क्योंकि उसका पेनिट्रेशन कम है, ज्यादा टेम्परेचर भी होगा तो भी काम चल सकता है। अगर यहाँ ज्यादा पेनिट्रेशन वाला bitumin यूज किया तो एक तो वैसे ही उसका पेनिट्रेशन वैल्यू बहुत लार्ज हो गया, दूसरा हॉट टेम्परेचर में यूज कर रहे हैं तो और ज्यादा वो पेनिट्रेशन शो करेगा। तो इसीलिए कम पेनिट्रेशन वाला या फिर अच्छा bitumin आप यहाँ पर यूज कर रहे हैं हॉट वेदर के अंदर। A grade of 80 to 100, अब क्योंकि कोल्ड वेदर्स होंगे जहां पर भी, तो कोल्ड वेदर में विस्कोसिटी कम हो जाएगी, bitumin जो है वो ज्यादा सॉलिड फॉर्म के अंदर एग्जिस्ट करेगा वहां पर, तो अब उसका वैसे ही पेनिट्रेशन बढ़ना ही है, तो ज्यादा पेनिट्रेशन वाला आप bitumin वहां पर यूज कर सकते हैं कोल्ड क्लाइमेट के अंदर। So a grade of 80 to 100 bitumen is preferred for cold climate, means the penetration value is in the range of 80 to 100.
At standard test condition. ये जो टेस्ट स्टैंडर्ड कर रहे हैं 25 डिग्री के ऊपर, ये वैल्यूज हमारी आती हैं। तो आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चंस यही पूछेगा, थर्टी बाई फोर्टी का मतलब क्या है, एटी बाई हंड्रेड का मतलब क्या है, इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो कौन ज्यादा आपको पेनिट्रेशन शो कर रहा है या फिर कौन ज्यादा अच्छा है इन दोनों में से। कोल्ड के अंदर कौन सा यूज करेंगे, हॉट के अंदर कौन सा यूज करेंगे, ये पूछता है। नेक्स्ट टाइप का टेस्ट आता है हमारा डक्टिलिटी टेस्ट। तो डक्टिलिटी टेस्ट का मतलब क्या होता है, जैसे आप जो स्टील की बार होती है उसके ऊपर डक्टिलिटी टेस्ट करते हैं ना, तो डक्टिलिटी का मतलब है किसी चीज को खींचते चले जाएं, थोड़ा सा खींचा और लोड हटा दिया तो वो वापस अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में आ जाती है, तो आप बोलते हैं इसमें इलास्टिक डिफॉर्मेशन आया। अब आपने किसी चीज को और ज्यादा खींचा खींचा खींचा, इतना खींचा कि लोड हटाने के बाद भी वो वापस अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में नहीं आया, इसका मतलब उसमें प्लास्टिक नेचर का डिफॉर्मेशन आया जो वापस रिकवर नहीं हो रहा है। अगर आप किसी मटेरियल को इतना खींचते चले जाएं, खींचते चले जाएं कि वो बहुत सारा इलोंगेशन शो कर रहा है, या यूँ कहिए बहुत सारा प्लास्टिक डिफॉर्मेशन शो कर रहा है, उसके बाद जाके वो ब्रेक होता है, तो हम बोलते हैं कि वैसा मटेरियल डक्टाइल है। फेल होने से पहले सफिशिएंट अमाउंट ऑफ इलोंगेशन दिया उसने, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ वार्निंग दी, उसके बाद वो फेल हुआ। अब हमारा यहाँ पर क्या यूज आ गया इसके अंदर, हमारा यूज यहाँ पे ये आ गया कि जब PAVEMENT का सरफेस अगर bitumin रोड यूज कर रहे हैं तो जब लोड आएगा इसके ऊपर तो bitumin के अंदर ग्रेन टू ग्रेन कांटेक्ट होता है। bitumin या वाली जो रोड होती है उस रोड के अंदर particle to particle load transfer होता है। जब grain to grain load transfer होगा तो उस केस में जैसे ही इसके ऊपर व्हील लोड आया तो यहाँ पर ये डिप्रेशन बनेगा, गड्ढा बनेगा, और जैसे ये लोड यहाँ से चला गया, ये डिप्रेशन जो बना था या फिर ये जो डिफॉर्मेशन बनी थी ये वापस रिकवर कर पाए, वो तभी कर पाएगा, कौन करवाएगा इसको रिकवर, bitumin करवाएगा। तो bitumin तभी करवा पाएगा जब वो डक्टाइल होगा, सफिशिएंट उसके अंदर डक्टिलिटी अवेलेबल होगी। अब ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन इससे रिलेटेड क्या पूछता है, तो bitumin बाइंडिंग मटेरियल है जिसका डक्टाइल होना इंपॉर्टेंट इसलिए है ताकि जो भी लोड लगने के कारण डिफॉर्मेशन आए ना रोड के सरफेस के ऊपर, जो डिफॉर्म, डिफॉर्म होगी वो टेम्परेरीली वो वापस वो रिकवर कर पाए। अगर bitumin अच्छी डक्टिलिटी का नहीं हुआ तो वो रिकवरी नहीं होगी, PAVEMENT सरफेस धीरे धीरे खराब होना शुरू हो जाएगा, क्रैक्स आने शुरू हो जाएँगे, परवियस होना शुरू हो जाएगा वो। तो इसके ऊपर जो टेस्ट करते हैं, ये टेस्ट हम कैसे करेंगे, bitumin को हम ले लेंगे और फिर उसके बाद इसको ब्रिकेट्स के एंड में हम क्लोज कर सकते हैं, फिर उसको खींचेंगे तो कम से कम 75 mm, 75 सेंटीमीटर का इलोंगेशन वो शो करना चाहिए टूट जाने से पहले। So ductility will be measured at the point where bitumen breaks. Temperature maintain किया जाता है 27 डिग्री सेल्सियस, 50 mm का पुल लगाते हैं पर मिनट और धीरे-धीरे इसको इलोंगेट करते जाते हैं। तो minimum ductility value of 75 centimetre has been specified by Bureau of Indian Standards. Good quality of bitumen has more ductility while low quality of bitumen has less ductility. तो इस पार्ट में bitumin के डक्टिलिटी टेस्ट में 27 डिग्री टेम्परेचर होगा, 50 एम एम पर मिनट की रेट से उसको खींचा जाएगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में पूछता है कि डक्टिलिटी कम से कम कितनी होनी चाहिए, 75 सेंटीमीटर कम से कम होनी चाहिए, जो B I S Bureau of Indian Standards recommend करता है। नेक्स्ट बात करते हैं, आपको सबको समझ में आता जा रहा है ना, difference between bitumen and tar already discuss कर चुके हैं। देखिए नेक्स्ट पार्ट आता है सॉफ्टनिंग पॉइंट टेस्ट। अब सॉफ्टनिंग पॉइंट टेस्ट क्या है? सॉफ्टनिंग पॉइंट टेस्ट का मतलब है कि आप bitumin को टेम्परेचर के साथ साथ टेम्परेचर बढ़ाने पर वो कितना सॉफ्ट होता जा रहा है, कितना जल्दी डिफॉर्म होता जा रहा है, ये चेक करते हैं। क्योंकि आप क्या करते हैं, bitumin को हीट करेंगे, उसके बाद हीट करके, आपने भी देखा होगा अगर कहीं पे रोड कंस्ट्रक्शन आपने देखा होगा तो bitumin को हीट किया जाता है और हीट कर देने के बाद उसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इसमें हम क्या यूज करेंगे, Softening point denotes the temperature at which bitumen attains a particular, particular degree of softening under the specification of test. कि ये टेस्ट ही स्पेसिफिकेशन बता रहा है कि कब बोल देंगे कि वो सॉफ्ट होना शुरू हो रहा है, तो ये टेस्ट के अंदर डिस्क्राइब किया जाता है। This test is done to know the temperature susceptibility, susceptibility of bitumen, how properties of bitumen changes with temperature. The test is conducted by using ring and ball apparatus. Objective question number 1. कौन सा अपरेटस यूज करते हैं सॉफ्टनिंग पॉइंट टेस्ट के लिए? Ring and ball apparatus use करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि इसके अंदर जो स्टील बॉल इस्तेमाल होती है वो स्टील बॉल का साइज जो है वो कितना होता है? 0.95 सेंटीमीटर होता है। यहां पे आप bitumin रख देते हैं, उसके ऊपर स्टील बॉल रख देते हैं और यहां नीचे होल होगा इसके ऊपर। धीरे धीरे टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे, थर्मोमीटर की मदद से हम वो टेम्परेचर ऑब्जर्व कर सकते हैं। और अब क्या होगा, क्योंकि यहां पर bitumin रखा हुआ था, ऊपर स्टील बॉल रखी हुई थी, टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो bitumin की विस्कोसिटी जो है वो धीरे धीरे बढ़, अ, कम होनी शुरू हो जाएगी। कम होनी शुरू हो जाएगी तो bitumin यहां से नीचे निकलना शुरू हो जाएगा और जब ये बॉल यहां से इसके ऊपर से नीचे गिर जाएगी तो आप क्या बोल देंगे कि हाँ अब इसका सॉफ्टनिंग पॉइंट आ गया है। तो जनरली जो bitumin का सॉफ्टनिंग पॉइंट होता है लगभग लगभग 35 डिग्री से लेके 70 डिग्री के बीच में आता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है वो यहां से भी आपसे पूछ सकता है। Temperature at which the ball drops is known as softening point of bitumen. तो रिंग एंड बॉल अपरेटस, इस रिंग के ऊपर bitumin होगा, ऊपर उसके बॉल रख देते हैं, हीट करेंगे तो bitumin जो है वो उसकी टेम्परेचर के साथ साथ विस्कोसिटी कम होगी, वो हटेगा, बॉल जो है वो नीचे गिर जाएगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्पेसिफिक ग्रेविटी टेस्ट, सेम तरीके से जैसे सॉइल मैकेनिक्स के अंदर पिक्नोमीटर से हम यूज करते हैं वैसे ही इसकी भी पता की जा सकती है। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ bitumin हो जाएगा weight of bitumen of given volume upon, या फिर ये कह लीजिए density of bitumen upon density of water. 27 degree Celsius के ऊपर ये हम चेक करते हैं।
ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ bitumin कितना होता है, ऑब्जेक्टिव में यहाँ से क्वेश्चन बनता है। स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ bitumin 0.97 से लेके 1.02 के बीच में होती है। टार की अगर हम बात करें तो 1.1 से 1.29 ऑब्जेक्टिव में ये पूछ सकता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट टेस्ट आता है विस्कोसिटी का टेस्ट। विस्कोसिटी का मतलब टेम्परेचर बढ़ाने पर कितना जल्दी वो फ्लो कर पा रहा है। तो ये इसके अंदर हम क्या यूज करते हैं, कंटेनर है हमारे पास, उसके अंदर bitumin का सैंपल ले लिया, इसके अंदर यहाँ पर एक होल होता है या फिर ये कह लीजिए ऑरिफिस होता है। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाएँगे उतना जल्दी जल्दी वो फ्लो करेगा, वाटर, अ, bitumin जो है उतना ही जल्दी उसके अंदर फ्लो करेगा। तो विस्कोमीटर या फिर आप ये कह लीजिए ऑरिफिस होते हैं, उसके अंदर होल्स होते हैं, ऑरिफिस टाइप के विस्कोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो हम देखेंगे कि कितने टाइम के अंदर ये 50, अ, एम एल का जो फ्लास्क है ये पूरा भर जाता है। So viscosity is expressed in second. It is the time taken by 50 ml bitumen material to pass through the orifice of a cup under standard test conditions and specified temperature. Viscosity of a cut bag can be measured with either 4 mm orifice at 25 degree Celsius or 10 mm orifice at 25 to 40 degree Celsius. Bitumen ना तो बहुत ज्यादा विस्कस होना चाहिए ना बहुत कम विस्कस होना चाहिए। तो विस्कोसिटी टेस्ट के अंदर ऑब्जेक्टिव में बस एक क्वेश्चन यहाँ से पूछ सकता है आपसे कि ये जो विस्कोमीटर यूज करते हैं इसके साथ जो फ्लास्क आपने यूज किया उसका वॉल्यूम कितना है, 50 एम एल का फ्लास्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन विस्कोसिटी टेस्ट में ये पूछ सकता है कि विस्कोसिटी को मेजर किस टर्म्स में कर रहे हैं, तो हम in terms of time required to fill this 50 M L flask, time या सेकेंड्स के फॉर्म में हम उसको मेजर कर रहे हैं। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपसे पूछ सकता है। तो क्वेश्चन नंबर 1, क्वेश्चन नंबर 2 बहुत ही ज्यादा आपको परेशान करना हुआ तो इसमें से आपको उठा लेगा और पूछ लेगा कि ये स्टेटमेंट सही है या नहीं है, या ये सही है वो गलत है वो सही है, ये ऐसे कुछ भी कॉम्बिनेशन बना के पूछ सकता है। नेक्स्ट आता है flash and fire point test. Flash and fire point test से रिलेटेड पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कि कौन सा अपरेटस यूज किया जाता है, तो अपरेटस यूज किया जाता है पेंस्की मार्टिन अपरेटस, पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। दूसरा, flash and fire point test करते क्यों हैं? इसलिए करते हैं क्योंकि टेम्परेचर को बढ़ाकर हमें या फिर bitumin को हीट करके हमें यूज करना है। कहीं ऐसा ना हो जाए फील्ड के ऊपर कि जब टेम्परेचर बढ़ा रहे थे हम bitumin को हीट कर रहे थे ताकि उसकी विस्कोसिटी एडजस्ट हो जाए और उस हीटेड वाले bitumin को हम इस्तेमाल करेंगे PAVEMENT के अंदर, तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि bitumin जल ही जाए। तो ऐसी कोई कंडीशन ना हो जाए, इसके लिए हमें पता होना चाहिए कि bitumin को किस टेम्परेचर तक ही हीट करना है। कब ऐसा होगा जब bitumin की जो वेपर्स हैं वो सिर्फ वेपर्स आग पकड़ रही हैं, और कब ऐसा होगा कि पूरा का पूरा bitumin ही इग्नाइट हो जाए। तो जब सिर्फ वेपर्स आग पकड़ें तो उस केस में आप बोलेंगे कि वो उसका फ्लैश पॉइंट है। bitumin को हीट कर रहे थे और उसकी जो वेपर्स निकल रही थी उनको जला के देखा, वो जब आग पकड़ती हैं तो आप क्या बोल रहे हैं कि वो फ्लैश पॉइंट आया है। जब पूरा का पूरा bitumin ही जलने लग जाए तो वो फायर पॉइंट आ जाएगा। तो फ्लैश पॉइंट जो आप बताते हैं वो फ्लैश पॉइंट कितना बताते हैं, 175 degree Celsius. Objective question number नेक्स्ट जो भी है, पहला आपसे पेंस्की मार्टिन अपरेटस पूछा, दूसरा ये हो गया कि 175 degree Celsius temperature flash point जो है वो स्पेसिफाई किया जाता है। Flash and fire point test is done by Pensky Marten apparatus. ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ सकता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है सॉल्युबिलिटी का टेस्ट। तो सॉल्युबिलिटी वाले टेस्ट जो है वो स्टेटमेंट्स में मिलेंगे, इस इन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस जो मिलेंगे ना वो ऐसे मिलेंगे, statement A, statement B, statement C. तो आपको ये बोलेगा bitumin इज सॉल्युबल इन, फिर आपको बोल देगा कि कार्बन टेट्राक्लोराइड में सॉल्युबल है। फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट दे देगा कि bitumin जो है आ, उसका वाटर कंटेंट जो है वो कहां से कहां तक होना चाहिए, 0.2% से ज्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए बाय इट्स वेट। Bitumin को हीट करने पर एक परसेंट से ज्यादा चेंज नहीं आना चाहिए वेट के अंदर। तो which out of the following are correct, only A is correct, B is correct, B and C are correct, A B C are correct. तो ऐसे करके ऑप्शंस होंगे। तो एक बार इनको अच्छे से अगर आप रीड कर लेंगे और समझ लेंगे तो एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा वो इजीली आप टिक कर पाएंगे कि ये कौन सा है। तो ये PAVEMENT के मटेरियल थे और उनका बेसिक बेसिक से क्वेश्चंस कि हाँ PAVEMENT से रिलेटेड। बाकी आपको पता ही है वाटर जो रेयरली यूज्ड या फिर अगर आपको एक्वस मीडियम यूज करना है तभी यूज करेंगे। सेकंड अगर हम बात करें तो aggregate बिल्डिंग मटेरियल के अंदर बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं कंक्रीट के अंदर, और अभी आरसीसी शुरू होगा तो फिर और ज़्यादा पढ़ लेंगे वहां पे, और उसके टेस्ट भी हमने बहुत अच्छे से पढ़ रखे हैं। तीसरा आ जाता है bitumin, तो bitumin हमने कर लिया। अगर आप सीसी रोड्स की बात करेंगे या फिर कंक्रीट वाली जो पेवमेंट्स हैं उनकी बात करेंगे तो उसके अंदर सीमेंट आ जाएगा बाइंडिंग मटेरियल, और सीमेंट तो हम बहुत ही अच्छे से पढ़ चुके हैं कि सीमेंट किस टाइप की होती है या कौन कौन से टेस्ट हम करते हैं उसके लिए। अब बात करते हैं कि PAVEMENT क्या होता है सबसे पहले तो। तो PAVEMENT जो है एक ऐसी लेयर है जिसके ऊपर आपके व्हीकल जो है वो मूव करेंगे। PAVEMENT कैसी होनी चाहिए, अब ये कॉलेज वाला पार्ट है, पेज भरने वाला पार्ट है कि PAVEMENT ऐसी होनी चाहिए जिसके ऊपर अगर व्हीकल मूव करे तो वो उस लोड को रेजिस्ट कर ले, उसका वियर एंड टीयर मिनिमम हो, ड्यूरेबल होनी चाहिए, बारिश आ जाए तो प्रॉपर ड्रेनेज होना चाहिए, बारिश आ जाए तो पानी उसके अंदर पेनिट्रेट ना करे, उसमें क्रैक्स नहीं आने चाहिए, टेम्परेचर चेंजेस होने के कारण उसमें क्रैक्स नहीं आना चाहिए, PAVEMENT जो है वो थॉरली कॉम्पैक्टेड होना चाहिए, PAVEMENT के नीचे की लेयर्स भी, और ताकि जो भी लोड्स आए उन लोड्स को वो यूनिफॉर्मली नीचे ट्रांसफर कर पाए। ऐसा ना हो कि PAVEMENT के नीचे जो सब ग्रेड थी उसको अच्छे से कॉम्पैक्ट नहीं किया, PAVEMENT अच्छे से बना दी, PAVEMENT के ऊपर अगर लोड आया तो वो नीचे की सब ग्रेड ही धस गई, सब ग्रेड ही क्या हो गई, कॉम्पैक्ट हो गई। कॉम्पैक्शन करवाना है लेकिन पहले करवाना है, स्टार्टिंग में जब बना रहे हैं तो इतना कॉम्पैक्ट कर दो कि फर्दर सेटलमेंट आए ही ना, लेकिन बाद में जब PAVEMENT बना दी और उसके बाद अगर व्हीकल मूव कर रहे हैं और तब सेटलमेंट आया तो प्रॉब्लम हो जाएगी, रटिंग आ जाएगी, या फिर ये कह लीजिए कि डिप्रेशंस बन जाएंगे, गड्ढे बन जाएंगे PAVEMENT के ऊपर। तो ये सब नहीं होना चाहिए। PAVEMENT अगर इम्परमिएबल है तो नीचे की जो सॉइल होती है, ऊपर ऊपर आपने PAVEMENT की लेयर बना दी, नीचे जो नेचुरली अवेलेबल सॉइल थी, अगर पानी आया यहाँ पर किसी रीजन से तो ये पानी के साथ मड जो है वो लेकर के इसके क्रैक्स के थ्रू आके बाहर सरफेस पे ना जाए, मड पंपिंग ना हो जाए। तो ये सारी अच्छी अच्छी बातें जो है वो PAVEMENT के अंदर हम ध्यान रखते हैं।
So ultimate aim is to ensure that the transmitted stresses due to wheel load are sufficiently reduced so that they will not exceed bearing capacity of the subgrade. Simple सी बात है, हम चाहेंगे कि ये जो pavement हम बना रहे हैं, इस pavement के नीचे नेचुरली अवेलेबल सॉइल जिसको हमने कॉम्पैक्ट किया, जिसे हम सबग्रेड बोल रहे हैं, तो जब यहाँ पर व्हील्स का लोड आए, वो लोड डिस्ट्रीब्यूट होता हुआ चलते चलते जब तक सबग्रेड में पहुँचे तो इतनी उसकी इंटेंसिटी हो जाए या इंटेंसिटी उसकी इतनी कम हो जाए कि ये सबग्रेड जो है उसको आराम से सहन कर पाए, तो ओवरऑल हमारा pavement जो है वो स्टेबल रहेगा। दो प्रकार की पेवमेंट्स होती हैं हमारे पास, कौन-कौन से टाइप की? एक होती है फ्लेक्सिबल और दूसरी होती है rigid PAVEMENT. एक फ्लेक्सिबल, दूसरी rigid PAVEMENT. इन दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है इसको भी हम देखेंगे। A well-designed and constructed pavement keeps elastic deformation within permissible limits and sustains large number of repeated load application during the design life. कि बहुत सारे, मतलब आपके पास कुछ ना कुछ, जैसे आपका फोन होता है तो फोन के अंदर भी तो ऐसे होता है ना, कहीं ना कहीं कोई टेस्ट किया गया था कि how many types of touch या फिर जो रिस्पॉन्स होते हैं वो कितने नंबर ऑफ टाइम्स वो चल सकता है। आपका रिमोट होता है या कोई अगर आपने कभी बैटरी का, अ, कोई एडवर्टाइजमेंट देखा हो या उसके बारे में कुछ भी अगर उसके ऊपर टेस्ट किए गए थे वो देखा हो, तो उसमें होता है ना इतने क्लिक्स जो हैं इसके ऊपर चल जाएँगे कि इतने क्लिक्स तक वो ड्यूरेबल है। सिमिलरली अगर हम बात करें कि यहाँ पर जब pavement की बात की जाएगी तो pavement को जो हम डिजाइन कर रहे हैं ना, वो pavement को डिजाइन कर रहे हैं कितने नंबर ऑफ टाइम्स इसके ऊपर लोड लग जाएगा। pavement को जो डिजाइन किया जा रहा है वो हम कैसे डिजाइन कर रहे हैं कि कितने नंबर ऑफ टाइम, कितने रिपीटेशंस उसके ऊपर लग सकते हैं थ्रू आउट इट्स लाइफ, कितने नंबर ऑफ व्हीकल्स इसके ऊपर से निकलेंगे, उनका लोड कितना होगा और फिर ओवरऑल कितने रिपीटेशंस उसके ऊपर आ सकते हैं, तो वो हम कैलकुलेट करते हैं। उसके अकॉर्डिंग हम हमारा डिजाइन देखते हैं। उसमें सारे फैक्टर्स आ जाते हैं, व्हीकल का लोड क्या है, pavement की विड्थ क्या है, फिर उसके बाद लेन्स कितनी है। लेन्स अगर है तो ज़रूरी थोड़ी है कि हम हमेशा जब भी चलेंगे, जैसे रेल के केस में क्या होता है, ये रेल थी दो, इनके ऊपर ट्रेन चलेगी, फिक्स है कि जो भी व्हील्स आएँगे लेफ्ट वाले इसके ऊपर चलेंगे, राइट वाले इसके ऊपर चलेंगे, पाथ फिक्स्ड है कि एग्जैक्टली इसी के ऊपर चलना है। लेकिन कभी आपने रोड के ऊपर ये सोच के चले आप कि इस रोड के ऊपर आप जा रहे थे तो जी आपका तो हमेशा यही यही लाइन फॉलो करनी है, इन्हीं दो लाइन के ऊपर आपके व्हील्स मूव करने चाहिए, हमेशा ऐसा नहीं होता ना। तो इस फैक्टर को भी कंसीडर किया जाता है कि जरूरी नहीं है कि हर एक जगह, हर एक फिक्स्ड लाइन के अलोंग ही सारे व्हीकल चलेंगे। तो pavement का एंटायर सरफेस जो है वो यूटिलाइज होता है, कभी कोई पोर्शन कभी कोई पोर्शन, तो उसको भी हम कंसीडर करते हैं। ऐसा नहीं है कि एग्जैक्टली उसी पॉइंट के ऊपर लोड्स आ रहे हैं तो वो हम देखते हैं। तो ये सारी कैलकुलेशंस हम देखेंगे। फिलहाल बात यहाँ पर यह है कि pavement दो प्रकार की होती हैं, एक फ्लेक्सिबल एक रिजिड। दोनों से हमारी बेसिक जो, अ, एक्सपेक्टेशन है, जो हम चाहेंगे वो ये होगा कि जो भी लोड्स आए उन लोड्स को वो यूनिफॉर्मली या अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट कर दे नीचे वाली सॉइल तक, ताकि इस नीचे वाली सॉइल की जो बीयरिंग कैपेसिटी है उतने तक इंटेंसिटी यहाँ पे आए, बाकी लोड्स ये रेजिस्ट कर ले। तो ये हमारी ओवरऑल pavement थी।
नेक्स्ट बात करें तो pavement के दो प्रकार, पहला फ्लेक्सिबल, दूसरा rigid pavement. Flexible pavement जो bitumin वाली होती हैं ये आपने देखी होगी, rigid pavement जो होती हैं जो कंक्रीट वाली आप बनाते हैं जिनके अंदर स्टील भी इस्तेमाल होता है, जॉइंट दिखते हैं आपको, लेंथ की डायरेक्शन में भी दिखते हैं और लेटरल डायरेक्शन में भी दिखते हैं। इसमें आपको दिख रहे हैं ना, अगर मान लीजिए आप इस अलोंग जा रहे हैं तो ये लेंथ की डायरेक्शन में भी जॉइंट्स दिखे आपको और लेटरल डायरेक्शन में भी दिखे, या यूँ कह लीजिए कि आपको इनके अंदर ऐसे स्लैब्स दिखाई देते हैं। आपको यहाँ पर क्या दिखाई देती हैं, स्लैब्स दिखाई देती हैं। तो लोड ट्रांसफर जो होता है ना, जब भी इनके ऊपर लोड आता है तो लोड कैसे आता है, FLEXIBLE PAVEMENT में लोड आएगा तो एक पार्टिकल के ऊपर यहाँ लोड था, फिर इसके जस्ट नीचे पार्टिकल टू पार्टिकल ट्रांसफर होता है कि इस पार्टिकल से साइड वाले पार्टिकल्स पे, इनसे नीचे वालों पे, इनसे नीचे वालों पे, तो ऐसे ग्रेन टू ग्रेन पार्टिकल्स का कॉन्टेक्ट रहता है। तो grain to grain load transfer होगा, यहाँ पे आया, इनसे इसमें, इनसे इसमें, इस तरीके से लोड ट्रांसफर होगा, पार्टिकल टू पार्टिकल ट्रांसफर होता है। इसीलिए FLEXIBLE PAVEMENT जो होती है, इन FLEXIBLE PAVEMENT के अंदर जैसे ही अगर व्हील आएगा इसके ऊपर तो इसमें कुछ कुछ डिफॉर्मेशन आ जाएगा, और जैसे ये व्हील यहाँ से निकल गया तो bitumin की मदद से ये वापस डिप्रेशन रिकवर कर लेगा अपनी ओरिजिनल पोजीशन। अगर हम बात करेंगे rigid PAVEMENT की, तो rigid PAVEMENT जो है ये पूरा का पूरा एक स्लैब की तरह एक्ट करेगा, स्लैब एक्शन के थ्रू। अब जो लोड इसके ऊपर आया तो वो पूरा एक जो स्लैब जैसे लोड को ट्रांसफर करेगी, तो उसी तरीके से ये बिहेव करता है। तो rigid PAVEMENT में स्लैब एक्शन के थ्रू लोड ट्रांसफर होता है। FLEXIBLE Pavements के अंदर grain to grain, particle to particle contact जो होता है उसके थ्रू लोड ट्रांसफर यहां पर देखने को मिलता है आपको। So flexible pavement load from top layer is distributed to the bottom layer through grain to grain contact. Top layer, तो इसीलिए आपको यहां पर क्या जरूरत पड़ती है कि जो टॉप लेयर है वो अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। सबसे ज्यादा स्ट्रेस तो यहीं पे ही आएगा, फिर उसके बाद आगे एरिया जो है, डिस्ट्रीब्यूशन जो है स्ट्रेस का, वो बढ़ता चला जाएगा। सॉइल मैकेनिक्स में भी हम पढ़ते हैं ना कि स्ट्रेस आगे कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुआ। जैसे आप कुछ यूँ समझ लीजिए कि अगर किसी फुटिंग के ऊपर यहां पर लोड आया था तो बाद में ऐसे लोड लेटरली डिस्ट्रीब्यूट होता चला जाता है हर डायरेक्शन के अंदर, तो ऑल फोर डायरेक्शन में डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो जैसे जैसे कुछ डेप्थ नीचे आते हैं हम, तो वैसे कुछ डेप्थ नीचे आते आते अब जो एरिया था जिसके ऊपर ये लोड आके डिस्ट्रीब्यूट हुआ ये बहुत ज्यादा बढ़ गया। तो इतना एरिया अगर इस लेयर पे, सबसे नीचे वाली लेयर पे आके हम देखेंगे तो फोर्स पी था, यहाँ पे एरिया कम था तो स्ट्रेस यहाँ पर ज्यादा था। जैसे जैसे ग्राउंड में नीचे चलते जा रहे थे तो अब एरिया बढ़ गया यहाँ पर ये, तो एरिया बढ़ जाने से this force upon this area, तो स्ट्रेस की इंटेंसिटी कम हो गई यहाँ पे। तो टॉप जो लेयर थी यहाँ पर स्ट्रेस ज्यादा था और नीचे जाते जाते कम हो गया। तो ऊपर जब स्ट्रेसेस ज्यादा आ रहे हैं, इमीडिएट कांटेक्ट के अंदर है और रबिंग भी हो रही है कंटिन्यूअसली, व्हील्स जो है वो मूव कर रहे हैं उसके ऊपर, टायर्स और सरफेस के बीच में अब्रेजन हो रहा है यहाँ पर, तो जो टॉप लेयर है उनकी क्वालिटी अच्छी डेफिनेटली होनी ही चाहिए। सब कहानियां हैं, बस कहानियां सुनते जाना। जहां पे आपको बोला जाए ना कि अब एकदम फोकस करो, अब क्वेश्चन आ रहा है, तो बस तब फोकस कर लेना, वरना आराम से मस्त चलने दो, मस्त सुनते रहो बस। तो FLEXIBLE PAVEMENT, और ना ये टेंशन लेनी है कि इतने बड़े बड़े नोट्स बनाने हैं क्या या क्या नहीं बनाने हैं, ये सारा आपको मिल जाएगा पीडीएफ फॉर्म में, बस इनको रीड कर लीजिएगा। इनमें से जो जो पॉइंट आपको बताए जाएं वो शॉर्ट नोट्स की फॉर्म में बस आपको नोट कर लेना है, बाकी एज इट इज पीडीएफ में रहने दीजिएगा। हाईवे की पीडीएफ ऑलरेडी मिल गई, टेली उसकी ट्रैफिक की ऑलरेडी मिल चुकी है, टेलीग्राम पे मिल जाएगी आपको। रेलवे इंजीनियरिंग जो है उसकी और इसकी आपको एक साथ दे दी जाएगी। FLEXIBLE PAVEMENT की बात कर रहे हैं तो FLEXIBLE PAVEMENT जो है इसके अंदर बेसिकली चार लेयर रहती है। एक होती है सॉइल सबग्रेड, फिर सॉइल सब बेस आ जाता है, फिर बेस कोर्स, बेस कोर्स आता है, और फिर आता है सरफेस कोर्स जो कि टॉप के ऊपर आता है। अब सबसे नीचे आ गया नेचुरली अवेलेबल जो सॉइल होती है जिसको अच्छे से कॉम्पैक्ट कर दिया जाता है, तो वो हमारे पास आ जाता है सबग्रेड। फिर उसके बाद बेस या सब बेस कोर्सेज आ जाते हैं, फिर सरफेस कोर्स आ जाता है। जैसे ही व्हीकल का लोड आया, अब व्हीकल के लोड को समझेंगे कैसे, व्हीकल के लोड को कैसे समझेंगे? आपकी जो कार है, ठीक है, इस कार के लोड को कैसे समझा जाए? कार मान लीजिए, कोई ट्रक है आपके पास, वो मान लीजिए कमर्शियल व्हीकल है, तो कमर्शियल व्हीकल के ऊपर लोड ज्यादा होगा, तो कैसे समझे हम कि कितना लोड है? ऐसे तो नहीं कह सकते कि पूरे इस व्हीकल का लोड कितना है, वो भी नहीं देख सकते ना। पूरे व्हीकल का लोड का मतलब अगर टॉप व्यू से आप इसे देखेंगे, एक ऐसा ट्रक जो आपको दिख रहा है, तो टॉप व्यू से आप इसको देखेंगे तो वन टू थ्री व्हील्स इस तरफ दिख रहे हैं, थ्री व्हील्स ऑपोजिट साइड पे दिखेंगे। तो टॉप व्यू से तो आपको छह ऐसे सर्कुलर पॉइंट्स ही दिखाई देंगे जो रोड के ऊपर जहां जिन पे ऐसे लोड लग रहा है। टॉप व्यू से अगर आप देखेंगे, आप अपनी कार को देखेंगे, अगर आपके पास अगर कार है तो इस कार को अगर आप ऑब्जर्व कर रहे हैं तो इस कार के चार व्हील्स हैं, दो इस तरफ दो उस तरफ। अब ये रोड के ऊपर जो कांटेक्ट है इसके, वो जो पॉइंट्स हैं जहां पर लोड लग रहा है, तो वो सिर्फ ऐसे चार पॉइंट्स ही तो हैं जिनके ऊपर वो लोड जाके लग रहा है। तो इनकी ही बात करेंगे पहली चीज तो कि एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर अगर आके लोड लगा तो अब वो कैसे बिहेव हो रहा है। अब ये पॉइंट वाले लोड भी कैसे देखें, कैसे देखें इन, इन लोड्स को, तो इनको हम मेंशन करते हैं एक्सेल की फॉर्म में कि पूरे व्हीकल के ऊपर इतना लोड आया, उसमें से कुछ फ्रंट वाले एक्सेल पे गया, कुछ रियर वाले एक्सेल के ऊपर गया, तो फिर एक व्हील के ऊपर इफेक्टिवली कितना लोड आया। तो हम ऐसे चलते हैं, लोड्स को हम जो देखते हैं वो कैसे देखते हैं, एक व्हील ये, दूसरा व्हील ये, दो व्हील्स की जो असेंबली है इसे हम बोल देते हैं एक्सेल। तो जो भी बातें होती है ना लोड की, वो एक्सेल के करस्पॉन्डिंग होती है या फिर इक्विवेलेंट सिंगल व्हील लोड के करस्पॉन्डिंग होती है। हम ऐसे नहीं बोल सकते कि पूरे व्हीकल का लोड इतना है। उससे कैसे डिजाइन करें, तो ज्यादा बेटर जो तरीका है वो ये है कि हम एक्सेल, एक एक्सेल का लोड कितना आ रहा है उसके करस्पॉन्डिंग आगे बता सकते हैं कि एक व्हील जो है उसका कितना लोड आ रहा है, एक व्हील का कितना लोड लगेगा, तो उसके करस्पॉन्डिंग हम हमारी सारी स्टडीज कर सकते हैं। तो अब आप देखिए यहाँ पे व्हील का या एक्सेल लोड जो आता है उस एक्सेल लोड के कारण अलग-अलग डिफॉर्मेशंस आती हैं। कौन-कौन सी या किस प्रकार की डिफॉर्मेशंस आती हैं ये देखिए। अगर आपने जैसे ये व्हील निकल रहा था, एक रोड के ऊपर व्हीकल जा रहा था, आपने क्या कर दिया, उसकी वीडियो बनाई, उसकी वीडियो बनाई और स्लो मो के अंदर बनाई, स्लो मोशन के अंदर बहुत ही धीरे धीरे ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो जब बहुत ही धीरे धीरे आपने ऑब्जर्व किया तो आपने कुछ ऐसा ऑब्जर्व किया कि ये व्हील जब यहाँ से ऐसे निकल रहा था तो एक ऐसे डिप्रेशन बना, एक ऐसे यहाँ पे हल्का सा गड्ढा बना, ये टॉप जो सरफेस की लेयर थी ये डिप्रेस हुई। अब जब टॉप सरफेस लेयर डिप्रेस हुई, आप अपने हाथ को इस तरीके से खींच के देखिएगा तो क्या होगा, ये यहाँ पर टेंशन आएगी या नहीं आएगी। सिमिलरली अगर इस फॉर्म में करेंगे तो नीचे वाले सरफेस पे आनी चाहिए, हालाँकि हमारे हाथ में ज्यादा हमें फील नहीं होती अनटिल अनलेस बहुत ज्यादा ऐसे ना करें। ऐसे समझ लीजिए अगर मैं ऐसे कर दूँगा इसको तो ये टॉप वाले फाइबर्स खिंच रहे हैं, खिंच रहे हैं मतलब यहाँ पर टेंशन आ रही है। इसी प्रकार से जब ये यहाँ पर ये डिप्रेशन बना तो यहाँ पे कैसा बनेगा, आपको टेंसाइल नेचर का स्ट्रेस होगा या स्ट्रेन जो आएगा वो कैसा होगा, टेंसाइल नेचर का होगा, खिंच रहा है यहाँ पर, तो जो हॉरिजॉन्टल स्ट्रेन होता है वो कैसी नेचर का आता है, टेंसाइल नेचर का आता है जब भी कोई व्हील इसके ऊपर आएगा। और अगर वर्टिकल की बात करें, अब ये डिप्रेशन जो बना था तो वर्टिकल डायरेक्शन में जो लोड आएगा वो कैसा होगा, कंप्रेसिव नेचर का नहीं होगा क्या? जो वर्टिकल होगा, वर्टिकल लोड जो लग रहा है तो वो क्या कर रहा है, इस लेयर को कंप्रेस कर रहा है, ये वर्टिकल लोड नीचे तक जाएगा। तो वर्टिकल स्ट्रेस जो लगता है, वर्टिकल डिफॉर्मेशन जो है वो कहाँ तक वो स्ट्रेस कॉज कर रहा है, वो कॉज कर रहा है नेचुरल जो नीचे की सॉइल थी, सबग्रेड थी, वहाँ तक। और टेंसाइल स्ट्रेस जो आ रहा था वो टेंसाइल स्ट्रेस कहाँ पर आ रहा था, वो सरफेस वाले कोर्स पर आ रहा था। तो ऑब्जेक्टिव के अंदर ये क्वेश्चन पूछ सकता है सिंपल से स्टेटमेंट के फॉर्म में कि PAVEMENT कैसे बिहेव कर रही है जब कोई लोड उसके ऊपर आ रहा है। तो चार स्टेटमेंट्स दिए होंगे, उनमें कॉम्बिनेशन ये होगा कि सरफेस कोर्स के ऊपर वर्टिकल स्ट्रेस आ रहा है, सब ग्रेड के ऊपर हॉरिजॉन्टल आ रहा है। सेकंड ऑप्शन होगा कि सरफेस के ऊपर हॉरिजॉन्टल आ रहा है, सब ग्रेड के ऊपर वर्टिकल आ रहा है। इनका नेचर भी दिया हो सकता है कि इसका कंप्रेसिव, इसका टेंशन। तो आपको सही आंसर जो पहचानना है वो सही आंसर ये होगा कि सरफेस कोर्स के ऊपर आता है टेंसाइल स्ट्रेस या टेंसाइल स्ट्रेन आता है। अगर सब ग्रेड की बात करेंगे तो इसमें आता है वर्टिकल डायरेक्शन का कंप्रेसिव स्ट्रेस। ये आपको याद रखना है, याद वैसे भी रह जाएगा, इस डिप्रेशन के डायग्राम के थ्रू भी आपको याद रह जाएगा। Clear? Top portion compressive nature होगा, बात ये नहीं है टॉप पोर्शन पे क्या हो रहा है, बात ये है कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन का जो स्ट्रेस है वो कैसा है। हॉरिजॉन्टल मतलब इस डायरेक्शन में लग रहा है ना, अगर ये PAVEMENT ऐसे करके ऐसे कंप्रेस हुई तो यहाँ पर क्या लग रहा है, टेंसाइल नेचर का, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में क्या लग रहा है, टेंसाइल नेचर का स्ट्रेस लग रहा है। और वर्टिकल डायरेक्शन में क्या लग रहा है, कंप्रेसिव नेचर। तो वर्टिकल स्ट्रेस या स्ट्रेन जो लग रहा है, वर्टिकल स्ट्रेस या स्ट्रेन सब ग्रेड के ऊपर लग रहा है कंप्रेसिव नेचर का। टेंसाइल स्ट्रेस या स्ट्रेन जो लग रहा है वो सरफेस कोर्स के ऊपर ही लग रहा है, नीचे तक वो नहीं जा रहा है। bitumin की प्रेजेंस यहाँ पर ज्यादा है, bitumin जो है वो यहाँ पर डक्टिलिटी की वजह से कह लीजिए कि वो इस डिफॉर्मेशन को वापस रिकवर करवाएगा और ये टेंशन के अंदर भी यहाँ पे बना हुआ है, क्रैक्स नहीं आएंगे इसके अंदर। सो FLEXIBLE PAVEMENT के अंदर bituminous concrete, granular materials with और विदाउट bituminous बाइंडर, वाटर बाउंड भी हो सकता है। ये कुछ एग्जांपल है FLEXIBLE PAVEMENT के कि कंक्रीट प्रेजेंट होगी, ग्रेनुलर मटेरियल वो प्रेजेंट होगा और बीच में कुछ ना कुछ बाइंडिंग मटेरियल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। जैसे वाटर बाउंड मैकेडम में क्या होता है, aggregate यूज किए, स्टोन डस्ट यूज की, पानी डाला उसके अंदर या मॉइस्चर डाला और उसको लोड लगाकर जमा दिया बस, तो ये वाटर बाउंड मैकेडम बन गया। तो उसके अंदर जरूरी नहीं है कि बाइंडर हमने प्रोवाइड किया, बाइंडर भी साथ में प्रोवाइड कर सकते हैं। Neither expansion nor contraction joints are provided. तो इनके अंदर आप देखेंगे तो कहीं भी आपको ऐसी पेवमेंट्स के ऊपर, बिटुमिनस वाली pavement पे कहीं भी आपको जॉइंट्स नहीं दिखाई देते हैं, अपार्ट फ्रॉम अगर आप किसी ब्रिज के ऊपर जा रहे हैं तो वो ब्रिज का जॉइंट है, इस pavement की वजह से नहीं है। वो ब्रिज के अंदर जो भी स्टील इस्तेमाल हुआ है उसका एक्सपेंशन कॉन्ट्रेक्शन जो हो रहा है वो ड्यू टू टेम्परेचर, तो उसके लिए प्रोवाइड किया है, इस pavement की वजह से प्रोवाइड नहीं किया है। तो इसके अंदर कहीं भी आपको जॉइंट्स नहीं दिखाई देंगे और rigid वाली के अंदर लेंथ की डायरेक्शन में और लेटरल डायरेक्शन में जॉइंट्स आपको दिखाई देंगे। Neither expansion nor contraction joints are provided in flexible pavement. Cost of completion जो होता है वो कम होता है, लेकिन मेंटेनेंस कॉस्ट ज्यादा होता है। पानी से जल्दी खराब हो जाता है, अगर ड्रेनेज अच्छा नहीं प्रोवाइड किया तो खराब हो जाएगा, नीचे की सबग्रेड को अच्छे से कॉम्पैक्ट नहीं किया तो रटिंग आ जाएगी। टॉप का अगर लेयर है, bitumin जो है वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है, उसकी डक्टिलिटी अच्छी नहीं है, तो सरफेस के ऊपर क्रैकिंग्स आ जाएंगी। क्यों? क्योंकि वो टेंसाइल स्ट्रेन के कारण। ये देखा ना हमने कि यहाँ पे टेंसाइल स्ट्रेन और यहाँ पर कंप्रेशन, तो अगर नीचे की सबग्रेड, सबग्रेड की क्वालिटी अच्छी नहीं है या अच्छा कॉम्पैक्शन नहीं किया है तो pavement के ऊपर वर्टिकल डायरेक्शन में डिप्रेशन जो बनेंगे, गड्ढे ज्यादा बन जाएंगे, रटिंग आ जाएगी टॉप सरफेस पे, और यहाँ पर सरफेस क्रैक्स आ जाएंगे अगर यहाँ bitumin अच्छी क्वालिटी का आपने नहीं यूज किया, सरफेस वाले कोट्स अगर अच्छे नहीं है। Cost of completion of such pavement are less but have high maintenance cost. Maintenance इनकी ज्यादा होती है लेकिन कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन इसका कम होता है। IRC 37 2012 objective point of view से पूछ सकता है FLEXIBLE PAVEMENT के लिए कौन सा कोड यूज करते हैं, तो IRC 37 2012 यूज करते हैं। FLEXIBLE PAVEMENT जो है वो एम्पेरिकल चार्ट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एम्पेरिकल चार्ट्स यूज करते हैं, इक्वेशंस यूज करते हैं, उनका इस्तेमाल करके FLEXIBLE PAVEMENT को डिजाइन किया जाता है। अब ये पॉइंट दिखने में बहुत सिंपल है, लेकिन आगे की जो पूरी कहानी है, जो आप ये कहेंगे ना ये ऐसे कैसे कर दिया, तो वो ऐसे ही कर दिया क्योंकि एम्पेरिकल रिजल्ट्स हैं, बहुत सारे टेस्ट किए गए, उनके करस्पॉन्डिंग, उन स्टडीज के करस्पॉन्डिंग हम बता रहे हैं, कुछ चार्ट्स बनाए गए उनके करस्पॉन्डिंग बता रहे हैं। FLEXIBLE PAVEMENT जो है इसके ऊपर टॉप की जो लेयर्स आ जाती हैं, सबसे पहले सरफेस कोर्स और उसके ऊपर एक सील कोट लगा दिया। अब सील कोट का फायदा क्या है, जो टॉप की लेयर होगी उससे क्या एक्सपेक्टेशन है कि पानी ना अंदर जाने दे, तो वाटर के लिए इम्परमिएबल होनी चाहिए। अब टायर जो है वो इमीडिएट कॉन्टेक्ट में किसके साथ है, इसके साथ है, टॉप सरफेस के साथ है, तो इसका जो फ्रिक्शन है या फिर ये कह लीजिए स्किड रेजिस्टेंस जो है वो अच्छा होना चाहिए व्हीकल मूव करने के लिए भी और मूव करते हुए व्हीकल्स को रुकने के लिए भी अच्छा फ्रिक्शन चाहिए होगा या फिर स्किड रेजिस्टेंस चाहिए होगा। अगर फ्रिक्शन ना हो तो हम शायद चल भी ना पाए अच्छे से। फ्रिक्शन है ना, अगर हम पैर ऐसे रख के पीछे की डायरेक्शन में उसको पुश कर रहे हैं तभी तो हम आगे मूव कर पा रहे हैं। जहां फ्रिक्शन नहीं होगा तो हमारे पैर फिसलने लग जाएंगे, मूव भी नहीं कर पाएंगे प्रॉपरली। तो फ्रिक्शन जो है वो इंपॉर्टेंट भी है और फ्रिक्शन के बहुत सारे फायदे भी हैं। टैग कोट की अगर हम बात करें तो टैग कोट जो होता है दो लेयर्स के बीच में बॉन्डिंग प्रोवाइड करने के लिए इस्तेमाल होता है, bitumin का इमल्शन होता है। प्राइम कोट का क्या फायदा होता है? प्राइम कोट का फायदा ये होता है कि ये बाइंडर कोर्स से नीचे तक चला जाता है, बेस कोर्स के अंदर चला जाता है, जो भी वॉइड्स होते हैं, खाली जगह होती है, उनको चोक कर देता है, उनको ब्लॉक कर देता है। तो प्राइम कोट का काम होता है कि ये वॉइड्स को, खाली जगह जो भी थी, जो गैप्स थे बीच में, उनको ब्लॉक कर देना, चोक कर देना या फिर प्लग कर देना। तो इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है bitumin को, केरोसिन के साथ इसका इस्तेमाल किया जाता है। फ्लेक्सिबल लेयर जो आपकी PAVEMENT है या फिर PAVEMENT लेयर की जो थिकनेस है वो कैसी होनी चाहिए, इस तरीके से होनी चाहिए कि ओवरऑल जैसे जैसे उसके ऊपर स्ट्रेसेस आए तो कोई भी लेयर फेल ना हो उन पर्टिकुलर स्ट्रेसेस के लिए, तो ऐसी उसकी वैल्यूज होनी चाहिए। In flexible pavement any deformation in the bottom layer is reflected on top layers. तो इसीलिए हम ये बोलते हैं कि ये सबग्रेड जो होती है नीचे की, इनका अच्छा कॉम्पैक्शन करेंगे। अगर अच्छा कॉम्पैक्शन नहीं किया, बाद में लोड आया, उसके कारण वो कॉम्पैक्ट हुई या डिप्रेशन आया, तो वो डिप्रेशन ऊपर तक दिखेगा, यहां तक दिखेगा। इसीलिए आप देखना कि जब हम डिफेक्ट्स की बात करेंगे वहां पे यही लिखा होगा कि ओवरऑल अगर PAVEMENT के अंदर डिफॉर्मेशन ज्यादा आ रहे हैं तो जो सब ग्रेड है नीचे की नेचुरली अवेलेबल सॉइल थी उसको अच्छे से कॉम्पैक्ट करना था। सो सील कोट वाटरप्रूफ करने के लिए, स्किड रेजिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए, tack coat bonding between two layer के लिए, prime coat plugging the voids और इम्परमिएबिलिटी को इंप्रूव करने के लिए, वाटर उसके थ्रू ना जा पाए इसके ऊपर काम करता है। सो मेन मेन बातें यहां से आपको ये याद रखनी है। Binder course, this layer provides the bulk of asphalt concrete structure. Purpose is to distribute the load to the base course. ये बाइंडर कोर्स फर्दर किसको कर देगा? बेस कोर्स को लोड ट्रांसफर कर देगा, बेस कोर्स सब बेस को, सब बेस जो है वो सब ग्रेड को यहां पर कर देगा। बेस कोर्स जो बनी हुई होती है वो लोड को नीचे डिस्ट्रीब्यूट करेगी, क्रश्ड स्टोन से बनी हुई होती है, crushed slag and other untreated और स्टेबिलाईज्ड मटेरियल इसके अंदर प्रेजेंट हो सकते हैं। फिर बेस कोर्स से नीचे सब बेस आ जाएगा, यहाँ पर ये बेस कोर्स को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगी और ये कह लीजिए कि सब बेस आगे फर्दर सब ग्रेड को लोड जो है वो ट्रांसफर करेगी। If the base course is open graded then the sub base course with more fines can serve as filler between sub grade and the base course. तो यहाँ पे आप अलग-अलग साइज के जो पार्टिकल्स हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं अच्छे से एक अच्छी बॉन्डिंग के लिए, इम्परमिएबिलिटी को इंप्रूव करने के लिए या फिर एक वेल ग्रेडेड मिक्स बनाने के लिए। सब ग्रेड की बात करें, नेचुरली अवेलेबल सॉइल होती है, उसको अच्छे से कॉम्पैक्ट कर देते हैं। और इसको कैसे कॉम्पैक्ट करते हैं कि कम से कम 50 सेंटीमीटर की, at least 50 centimetre of soil subgrade is well compacted at optimum moisture content. अब ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट क्या होता है? एक ऐसा मॉइस्चर कंटेंट, वाटर को हम ऐड करते रहते हैं, कॉम्पैक्शन करवाते हैं ना, जब सॉइल मैकेनिक्स में पढ़ेंगे, एक चैप्टर है कॉम्पैक्शन, तो जैसे जैसे पानी को आप ऐड करते हैं ना, तो पानी को ऐड करने से कॉम्पैक्शन बेहतर होता जाता है। कि एक तो ड्राई सॉइल थी, ड्राई सॉइल को अगर आप कॉम्पैक्ट करेंगे रैमर्स के थ्रू तो इतना अच्छा कॉम्पैक्शन नहीं हो पाता है, लेकिन थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए तो और अच्छा कॉम्पैक्शन होगा, और ऐड कर लीजिए और अच्छा कॉम्पैक्शन होगा, तो उसकी डेंसिटी बढ़ती जाती है। कॉम्पैक्ट होने का मतलब वॉल्यूम रिड्यूस हुआ, डेंसिटी बढ़ती गई। तो वाटर को ऐड करने के कारण क्या होता है, डेंसिटी उसकी बढ़ती जाती है, कॉम्पैक्शन अच्छा होता जाता है। तो एक ऐसा मॉइस्चर कंटेंट आ जाता है जिसके ऊपर कॉम्पैक्शन सबसे बेहतर होता है या मैक्सिमम डेंसिटी आपको मिलती है, उसको ड्राई डेंसिटी की टर्म्स में एक्सप्रेस किया जाता है, कॉम्पैक्शन के एक्सटेंट को या कॉम्पैक्शन की क्वांटिटी को। तो ड्राई डेंसिटी जिस मॉइस्चर पे आपको मैक्सिमम मिलती है आप उसे बोलते हैं कि वो ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट है। तो 50 सेंटीमीटर की लेयर कम से कम, और उसको ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट के ऊपर अच्छे से हम कॉम्पैक्ट करते हैं। अब FLEXIBLE PAVEMENTS के फेलियर कैसे कैसे होते हैं, फेलियर्स ऑफ FLEXIBLE PAVEMENT की हम बात करें तो एक तो ऐसे क्रैक्स फॉर्म हो सकते हैं, इंटरकनेक्टेड क्रैक्स फॉर्म होंगे। अब इंटरकनेक्टेड क्रैक्स जो है वो कहां पर फॉर्म होते हैं, फटीग क्रैकिंग बोलते हैं इसको। तो ये फटीग क्रैकिंग सरफेस के ऊपर हो रही है। फटीग क्रैकिंग कहां पर, ये क्रैक्स कहां पर दिखाई दे रहे हैं, सरफेस के ऊपर दिखाई दे रहे हैं। ये सरफेस के ऊपर क्यों दिखाई दे रहे हैं, ये सरफेस के ऊपर दिखाई दे रहे हैं कि ये जो हॉरिजॉन्टल टेंसाइल स्ट्रेन आया था ना, ऐसे PAVEMENT खींची थी, ये जब ऐसे प्रेजेंट था और PAVEMENT अब कैसे खींची ऐसे, तो PAVEMENT के लेयर्स यहां पर जब खिंची थी तो उसके कारण वो bitumin उसको संभाल नहीं पाया उस डिफॉर्मेशन को, तो उसके कारण यहां पर आपको सरफेस क्रैक्स देखने को मिले। So fatigue cracking of flexible pavement is due to horizontal tensile strain. Test में या एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा उसमें यही एग्जैक्ट वर्ड यूज होगा, हॉरिजॉन्टल टेंसाइल स्ट्रेन। तो फटीग क्रैकिंग किसके कारण आती है, हॉरिजॉन्टल टेंसाइल स्ट्रेन के कारण आती है। कहां पे, at the bottom of asphaltic concrete, मतलब जो टॉप लेयर वाला था इसके जस्ट नीचे सरफेस कोर्स की यहां पर बात हो रही है। नेक्स्ट आता है we limit tensile strain at the bottom of the surface course, मतलब सरफेस कोर्स के अंदर ही रहेंगे ये क्रैक्स, उससे नीचे नहीं जाते हैं। रटिंग क्या होती है, रटिंग होती है जब PAVEMENT, जनरली आपने ये कहां पे देखा होगा, जो भी टोल प्लाजाज होते हैं तो वहां पे आके ज्यादा टाइम तक लोड्स जो हैं या व्हीकल्स जो हैं वो रुके हुए रहते हैं, तो वहां पे धीरे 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 चल रहे हैं, तो ज्यादा टाइम तक यहां पर लोड सब्जेक्ट हो रहा है इनके ऊपर। अब कोई हैवीली लोडेड ट्रक है, वो धीरे धीरे चल रहा है या वहीं रुक गया, फिर धीरे धीरे चल रहा है रुक गया, टोल प्लाजा पे ऐसा देखा होगा ना आपने अक्सर। तो वो क्या हो रहा है कि एक लाइन के अलोंग ही लोड लग रहा था, इसी जगह के ऊपर लग रहा था, रिपीटेडली लग रहा है और हैवी लोड लग रहा है, तो उसके कारण क्या होगा, जो नीचे की लेयर्स थी जो नीचे की लेयर्स थी, जो हमने ये बात की थी कि जो वर्टिकल वाला लोड जाता है, वर्टिकल स्ट्रेस जाता है, वो कहां तक जाता है, सब ग्रेड तक जाता है। तो अब यहां पे उसने कॉम्पैक्शन क्रिएट कर दिया, इसकी वजह से ये पूरा का पूरा नीचे आ गया, या फिर यहां पर ये डिप्रेशन या गड्ढा जो है वो बन गया या रटिंग हो गई इसकी। तो रटिंग के अंदर क्या होता है, it occurs only on flexible pavement, क्योंकि ग्रेन टू ग्रेन कॉन्टेक्ट है तो सिर्फ और सिर्फ FLEXIBLE PAVEMENT में ये देखने को मिलता है हमें। It is indicated by permanent deformation और rut depth along the wheel load path. तो ये किसके कारण होता है, जो नीचे वाली नेचुरली सब ग्रेड थी वो डिप्रेस हो गई, उसके कारण ये बाकी की सारी लेयर्स भी नीचे नीचे धंसती चली गई। थर्मल क्रैकिंग टेम्परेचर चेंजेस के कारण जो होती हैं, रोड की लेंथ के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ये क्रैक्स हमें देखने को मिलते हैं। तो आईआरसी क्या बोलता है, आईआरसी कहता है कि हम सिर्फ फटीग और रटिंग जो है इनको कंसीडर कर रहे हैं। IRC considers only fatigue cracking and rutting due to subgrade deformation. Fatigue cracking को अगर आपको कंट्रोल करना है तो आपको क्या करना होगा, जो सरफेस वाला कोट था उसके नीचे का टेंसाइल स्ट्रेन वो प्रॉपरली मेंटेन्ड होना चाहिए, bitumin अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। रटिंग को अगर कंट्रोल करना है तो रटिंग को कंट्रोल करना है तो हमें ये देखना होगा कि नीचे वाली जो सबग्रेड थी वहां तक जो वर्टिकल स्ट्रेस जा रहा था वो वहां तक ना पहुंचे, या अगर पहुंचे भी तो नीचे की जो सबग्रेड है उस लोड को प्रॉपरली बियर कर पाए, उसमें सेटलमेंट्स ना आए, वेल कॉम्पैक्टेड भी होनी चाहिए वो। तो इस तरीके से हम इसको और इसको इंप्रूव कर सकते हैं। जो टेम्परेचर वाले क्रैक्स आ जाते हैं जो कि PAVEMENT के परपेंडिकुलर चलते हैं, तो अब हमारा bitumin या फिर जो वहां पे हमने जो bitumin का इस्तेमाल किया है वही टेम्परेचर को सस्टेन कर पाए उस पर्टिकुलर टेम्परेचर को, तो यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन कुछ अमाउंट के ये टेम्परेचर वाले क्रैक्स तो आते ही आते हैं। नेक्स्ट आ जाती है rigid PAVEMENT। Rigid PAVEMENT की मेन मेन जो बातें हम करें अगर, तो rigid PAVEMENT वो होती हैं जिनके अंदर फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ होती है। पीछे वाली को तो हमने बोला था FLEXIBLE PAVEMENT, इसको तो बोला था FLEXIBLE PAVEMENT। FLEXIBLE PAVEMENT क्यों? क्योंकि डिफॉर्मेशंस जो आती हैं उसके अंदर वो वापस रिकवर कर लेती हैं, इलास्टिक डिफॉर्मेशंस आती हैं, तो FLEXIBLE PAVEMENT उसको हमने बोला। यहां पे फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ, तो फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ और फ्लेक्सिबल दोनों अलग-अलग वर्ड हैं। फ्लेक्सर का मतलब होता है बेंडिंग से। अगर मैं ये बोलता हूं कि फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ आई, अगर मैं ये बोलता हूं कि फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ है किसी चीज में, जैसे स्लैब होती है या जैसे बीम होती है, तो उसके अंदर फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ का मतलब होता है कि बेंडिंग के अंदर, flexural word is associated to bending, तो फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ कह लीजिए या फिर बेंडिंग स्ट्रेंथ कह लीजिए। तो अब जो स्लैब एक्शन की बात कर रहे थे ना rigid PAVEMENT के अंदर, तो स्लैब एक्शन के कारण एक स्लैब बिल्कुल एकदम ऐसे फ्लैट थी, जैसे ही इसके ऊपर लोड आएगा अब वो ऐसे डिफॉर्म हो जाएगी, बेंड हो जाएगी, तो बेंडिंग एक्शन होगा यहां पर, या फिर फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ उसके अंदर एग्जिस्ट करती है। तो पहली चीज तो ये हमें पता होनी चाहिए। Rigid PAVEMENT के अंदर जो भी लोड ट्रांसफर होता है वो कैसे होता है, पूरा का पूरा स्लैब एक्शन के थ्रू होगा। यहाँ पर ऊपर पोर्टलैंड सीमेंट कंक्रीट रहेगा, नीचे बेस सब बेस कोर्स और नीचे आपकी सॉइल सबग्रेड जो है ये रहेगी। Rigid pavements are made of Portland cement concrete. The plain cement concrete slabs are expected to take up to 40 kg per centimeter square flexural stress. तो ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से छोटा सा पॉइंट जो हमें पता होना चाहिए। IRC 58 यूज करते हैं। Design code of rigid pavement ये भी आपको पता होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपसे पूछ सकता है। rigid pavements का जो डिजाइन होता है वो कैसे होता है, इलास्टिक थ्योरी के थ्रू हम इसको डिजाइन करते हैं rigid pavements को। फ्लेक्सुरल एक्शन ऑफ स्लैब ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके। इलास्टिक प्लेट्स थ्योरी जो है इनके अकॉर्डिंग हम इसका डिजाइन करते हैं। Purpose of base sub base course जो होता है rigid pavement के अंदर, पंपिंग ना हो या फिर यहाँ पे मॉइस्चर था, छोटे छोटे पार्टिकल्स थे, वो पानी के साथ मड बन के ऊपर के सरफेस के अंदर ना आ जाए, ये हम ध्यान रखते हैं। तो rigid pavement के अंदर भी फेलियर क्राइटेरिया फटीग, क्रैक हो सकते हैं या फिर थर्मल क्रैकिंग हो सकती है, मड पंपिंग हो सकती है। मड पंपिंग के अंदर क्या होगा कि pavement के अंदर जो क्रैक्स होते हैं या फिर जो जॉइंट्स होते हैं वहां पे भी ऐसा हो जाता है, तो उनके थ्रू नीचे की जो मड थी या फिर नीचे की सॉइल प्लस वाटर निकल करके बाहर आ गए हैं। जब आसपास लोड लगा तो वो पंप होके बाहर आ गए, वीक पॉइंट से, जॉइंट से, क्रैक से वो बाहर आ गए, तो इसे हम बोल देते हैं mud pumping. When soil slurry comes out it is known as mud pumping. Pavement के डिजाइन वाले पोर्शन की बात करें, चलिए pavement की डिजाइन की अगर हम बात करेंगे तो ये थोड़ा सा ध्यान से समझना होगा, एक session इसको और देते हैं, ऐसे जल्दी जल्दी में करेंगे तो ये वाला थोड़ा समझ में नहीं आएगा। कल के session के अंदर इसको फर्दर आगे कंटिन्यू करेंगे और आज के लिए इतना ही है, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा फोकस करने की ज़रूरत पड़ेगी आपको, है ना। ये बस थोड़ा सा ध्यान देने वाली चीज़, अभी फटाफट में पढ़ लेंगे तो ये भी नहीं समझ में आएगा कि याद क्या क्या रखना है। अगर समझ के करेंगे तो फिर आपको ये बताया जाएगा कि हाँ कौन से ऐसे पॉइंट्स है जहां से पिन पॉइंट क्वेश्चन पूछेगा, दैट इज इट। बस उतना आपको फोकस कर लेना है, ठीक है। तो कल पढ़ेंगे ये।
ठीक है, thank you so much everyone. अगर आपने इस session को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इस session को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं। कल हमारा pavement design वाला पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा और फिर नेक्स्ट सब्जेक्ट हम स्टार्ट करेंगे। Okay, thank you so much, take care, bye bye, good night. हाँ जी, आपने अभी तक अगर Unacademy ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो Unacademy ऐप भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। Unacademy ऐप इंस्टॉल करके वहाँ पर आपको अभी ऑफर जो चल रहे हैं उसके अंदर अप टू 47% ऑफ मिल जाएगा। Unacademy के 6 मंथ के सब्सक्रिप्शन पे 1 मंथ आपको एडिशनल फ्री मिलेगा। प्लस आप अगर कोड यूज़ करते हैं संदीप डबल वन तो आपको 10% ऑफ भी मिलेगा। 12 मंथ्स पे 3 मंथ्स एक्स्ट्रा मिलेंगे, 24 पे 6 मंथ्स एक्स्ट्रा मिलेंगे और संदीप डबल वन यूज़ करने पर आपको 10% ऑफ भी मिलेगा। जो ऑलरेडी session हो गए हैं रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगे और जो ऑनगोइंग है वो आपको लाइव मिल जाएंगे। नए नए सब्जेक्ट्स जो हैं वो स्टार्ट होते ही रहते हैं। Unacademy लाइट जो है वो भी आप अवेल कर सकते हैं अगर आपको उसके अकॉर्डिंग सिर्फ टेस्ट देने हो। Unacademy का कॉम्बैट जो है वो फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को 1 पी एम पे होने वाला है, उसके लिए आप Enrol कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिलेगा आपको और Unacademy की ऐप के ऊपर भी आपको वो दिख जाएगा। Unacademy ऐप डाउनलोड नहीं किया तो कर लीजिए, वहाँ पे आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। Sandeep Jyani नाम से अगर आप सर्च करेंगे तो आप जैसे ही फॉलो करेंगे तो जो भी सेशंस होंगे Unacademy की फ्री स्पेशल क्लासेस जो कि 12 पी एम पे हम कंडक्ट करेंगे 12 बजे दोपहर को, तो अभी जो भी हमने पढ़ा है तो कल 12 बजे उसका टेस्ट कर सकते हैं ऐसे। तो 12 पी एम पे डेली हम फ्री सेशंस होते हैं वो, तो उसके लिए बस ऐप चाहिए आपको और कोड अगर पूछे तो संदीप डबल वन आप यूज़ कर सकते हैं। Thank you so much, take care और मिलते हैं नेक्स्ट session में।